हेलो दोस्तों, आज हम करेंगे जनवरी 2021 से लेकर अक्टूबर 2021 तक की 10 महीने के हरियाणा करेंट अफेयर दोस्तों। और इस करंट अफेयर से नेक्स्ट एग्जाम में आपको 100% क्वेश्चन देखने को मिलेंगे दोस्तों। और यह पार्ट थ्री है। इस पार्ट थ्री में हम सितंबर और अक्टूबर महीने की करेंगे। पहले मैं दो पार्ट अपलोड कर चुका हूं दोस्तों, उसे भी जाकर जरूर देखें, वहां से भी क्वेश्चन बनेंगे। तो इस सेशन को शुरू करते हैं। सितंबर 2021 संपूर्ण महीने की हरियाणा करंट अफेयर और इस महीने से आगे आने वाले एग्जाम हरियाणा पुलिस, ग्राम सचिव या फिर सीटी में इस महीने से आपको क्वेश्चन देखने को जरूर मिलेगी, इस बात की गारंटी देता हूं। और दोस्तों बात करें अगर इसकी पीडीएफ की, तो पीडीएफ फाइल का लिंक आपको नीचे मिल जाएगा, वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। और दोस्तों क्वेश्चन मैंने इसमें वन लाइनर लिए हैं, क्योंकि बहुत से बच्चे कहते हैं कि सर पीडीएफ को पढ़ते टाइम लंबे हो जाते तो आपको इसमें वन लाइनर क्वेश्चन मिलेंगे। दोस्तों क्वेश्चन बेशक वन लाइनर हो, लेकिन एक्सप्लेनेशन आपको साथ ही साथ मिलेगी, ताकि क्वेश्चन अगर घुमा फिरा के भी आए तो आप उसे सोल्व कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, हरियाणा राज्य में कौन सा अंतर्राष्ट्रीय सूरजकुंड क्राफ्ट मेला आज़ादी के अमृत महोत्सव के रूप में मनाया जाएगा? तो पैंतीसवां अंतर्राष्ट्रीय सूरजकुंड क्राफ्ट मेला आज़ादी के अमृत महोत्सव के रूप में मनाया जाएगा। और इस मेले का आयोजन 4 से 20 फरवरी 2022 को किया जाएगा फरीदाबाद में। और इस मेले में सहयोगी देश होगा ब्रिटेन, अभी तक राज्य घोषित नहीं हुआ है। क्वेश्चन नंबर दो है, हरियाणा राज्य का पहला मशरूम सर्वेक्षण किस जिले में किया गया है? दोस्तों ये किया गया है यमुनानगर जिले में। और यमुनानगर जिले में भी कहाँ पर है? तो कलेसर राष्ट्रीय उद्यान और कलेसर वन्यजीव अभ्यारण्य में 30 सितंबर को यह सर्वे किया गया है। और इस सर्वे में मुख्य फोकस रहा मशरूम पर। इनकी जो भी मशरूम होते हैं, छतरी होती है, आपने देखा होगा, या फिर कोई फफूंद होता है, उस पर सर्वे किया जाएगा। क्वेश्चन नंबर तीन है, हरियाणा के किस गांव में जियो के नॉलेज के लिए ज्ञान केंद्र बनाया जाएगा? दोस्तों ये ज्ञान केंद्र बनाया जाएगा काजलहेड़ी गांव पड़ता फतेहाबाद जिले में। और हाल ही में कुछ दिन पहले यहाँ पर सॉफ्ट सेल टर्टल प्रजाति के कछुए पाए थे, इसलिए चर्चा का विषय था। क्वेश्चन नंबर चार है, और दोस्तों एक इंपॉर्टेंट बात बता देता हूँ आपको, जो भी हरियाणा महिला पुलिस हो या फिर एसआई का पेपर हुआ था, उसमें हमारी करंट अफेयर से बाहर कोई भी क्वेश्चन नहीं गया है। और बात करें हरियाणा पुलिस के पेपर की, तो आपको उसमें जनवरी 2020 से लेकर सितंबर अक्टूबर तक आपको करंट अफेयर पढ़नी होगी। अगर आपको इस करंट अफेयर चाहिए तो नीचे लिंक से डाउनलोड कर सकते हैं या फिर What's app पर मैसेज कर सकते हैं। और ज़्यादा जानकारी के लिए आप टेलीग्राम लिंक भी नीचे वहाँ से जुड़ सकते हैं, वहाँ पर मैं डेली कुछ इंपॉर्टेंट बातें या फिर पीडीएफ शेयर करता हूँ। तो क्वेश्चन नंबर चार देख लेते हैं, हरियाणा के किस जिले में मनोरंजन पार्क बनाया जाएगा? तो करनाल जिले में बनाया जाएगा। क्वेश्चन नंबर पाँच है, हरियाणा सरकार ने स्कूली बच्चों को पर्वतारोही के गुर सिखाने के लिए किस चोटी का चयन किया है? दोस्तों हरियाणा सरकार ने किस चोटी का चयन किया है? तो ये यूनम चोटी पड़ती है दोस्तों, ये कहाँ पर? हिमाचल प्रदेश पर, ताकि जो भी सरकारी स्कूल के बच्चे हैं उन्हें से ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी दी जा सके पर्वतों के बारे में। क्वेश्चन नंबर छः है, हरियाणा राज्य में पल्स पोलियो 2020-21 के दूसरे उपराष्ट्रीय टीकाकरण का अभियान का शुरुआत किसने की थी? तो इस अभियान की शुरुआत की थी मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने।
और कब की थी दोस्तों? करनाल जिले से इसकी शुरुआत की थी। और यह अभियान हरियाणा के तेरह जिलों में 26 सितंबर से लेकर 28 सितंबर तक चलाया गया था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सात है, हरियाणा की किस यूनिवर्सिटी के दो अधिकारियों को राष्ट्रीय सेवा योजना पुरस्कार मिला है? तो एच यूनिवर्सिटी के दो अधिकारियों को राष्ट्रीय सेवा योजना पुरस्कार मिला है और राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने ऑनलाइन कार्यक्रम के माध्यम से यह अवार्ड दिया है। और क्यों दिया है? तो सेवा के क्षेत्र में बेहतर प्रदर्शन करने के लिए। और किस किस को मिला है? तो डॉक्टर भगत सिंह को और अभिषेक को मिला दोस्तों। ये अभिषेक यहाँ पर रहा, इन्हें राष्ट्रीय सेवा योजना पुरस्कार 2019-20 मिला है एनएसएस के क्षेत्र में। क्वेश्चन नंबर आठ है, हरियाणा राज्य के गांव गुडियानी में बाबू बालमुकुंद गुप्त राजकीय मॉडल संस्कृत स्कूल का शुभारंभ किसने किया है? तो इस स्कूल का शुभारंभ किया अरविंद शर्मा ने दोस्तों, और ये रोहतक से सांसद है। क्वेश्चन नंबर नौ है, हरियाणा राज्य ने केंद्रीय सिविल सेवा सांस्कृतिक एवं क्रीड़ा बोर्ड नई दिल्ली की तरफ से आयोजित महिला वॉलीबॉल प्रतियोगिता में कौन सा स्थान प्राप्त किया है? तो हरियाणा महिला ने पहला स्थान प्राप्त किया है। क्वेश्चन नंबर दस है, हाल ही में हरियाणा राज्य के किस गांव को सांसद नवाब सैनी ने गोद लिया है? दोस्तों हाल ही में इन्होंने दुराला और रामसर माजरा को लिया है। दोनों गांव कुरुक्षेत्र में पड़ते हैं और एक कुरुक्षेत्र से सांसद है। और सितंबर महीने की बात है दोस्तों, इससे पहले भी कुछ गांव गोद ले, ले चुके हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, हरियाणा के किस जिले में राज्य का पहला पंडित दीनदयाल चौक बनाया गया है? दोस्तों ये चौक बनाया गया अंबाला शहर में और इन्हें की जयंती पर इसका उद्घाटन किया है और इसका उद्घाटन किया था ओम प्रकाश धनखड़ ने। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर बारह है, हरियाणा के किस व्यक्ति को राष्ट्रपति द्वारा वयोवृद्ध अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा? तो सम्मानित किया जाएगा दोस्तों इलमचंद को, और ये सिरसा जिले के रहने वाले हैं और इन्हें अवार्ड दिया जाएगा क्योंकि इन्होंने वयोवृद्ध खिलाड़ियों में अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर शानदार खेल प्रदर्शन किया था। और दोस्तों इलमचंद मूल रूप से उत्तर प्रदेश के रहने वाले हैं, लेकिन ये 2000 से लगभग 2000 से हरियाणा में रहते हैं, तो इसलिए आपके लिए इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तेरह है, हरियाणा के किस जिले में पेंट निर्माण संयंत्र स्थापित किया जाएगा? तो स्थापित किया जाएगा पानीपत जिले में और आदित्य बिरला ग्रुप इसे स्थापित करेगा लगभग 1140 करोड़ रुपए की लागत से। क्वेश्चन नंबर चौदह है, हरियाणा राज्य में समर्पण पोर्टल और हुनर आपका उद्घाटन किसने किया था? तो मनोहर लाल ने किया था दोस्तों, और 25 सितंबर को इसका उद्घाटन किया था पंडित दीनदयाल उपाध्याय की जयंती पर, और उसी दिन चौधरी देवीलाल की भी जयंती होती है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, हरियाणा राज्य में पहली बार कितने गांव में तितली सर्वेक्षण करवाया गया है? तो दोस्तों करवाया गया दस गांव में, रेवाड़ी व अरावली के आसपास के दस गांव में करवाया गया है।
क्वेश्चन नंबर सोलह है, हरियाणा में जिन भी परिवार के सभी सदस्यों को कोविड की दोनों डोज लग चुकी है उनके घर को क्या नाम दिया गया है? तो ग्रीन स्टार हाउस कहा जाएगा। और इस किसने घोषणा की है? तो हरियाणा के स्वास्थ्य मंत्री अनिल विज ने। क्वेश्चन नंबर अठारह है, हरियाणा राज्य में अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव 2021 का आयोजन कब से कब तक किया जाएगा? तो 27 नवंबर से लेकर 14 दिसंबर 2021 तक, और ये छठा अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव होगा। क्वेश्चन नंबर 19 है, हरियाणा की किस लड़की ने यूपीएससी परीक्षा 2020 में पांचवा स्थान प्राप्त किया है? तो ममता ने किया दोस्तों, नारनौल से बिलोंग करती है। क्वेश्चन नंबर 20 है, हरियाणा के किस जिले में चौधरी देवीलाल की सबसे बड़ी प्रतिमा स्थापित की गई है? तो स्थापित की गई है मेवात या नूंह जिले के गांव हिलालपुर में, और दिल्ली मुंबई हाईवे पर, और 42 फुट ऊंची है ये, और 25 सितंबर को इसका उद्घाटन किया था। क्वेश्चन नंबर 21 है, हरियाणा के किस जिले की गगनदीप कौर का चयन भारतीय सीनियर महिला हॉकी कप के लिए हुआ तो कुरुक्षेत्र से बिलोंग करती है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 23 है, हरियाणा के किस गांव में शहीद नमन स्थल बनाया गया है? तो मांडोठी झज्जर गांव में। क्वेश्चन नंबर 24 है, हरियाणा सरकार ने किस वर्ष तक शहद का उत्पादन 10 गुना करने का लक्ष्य रखा है? तो 2030 तक। क्वेश्चन नंबर 25 है, और दोस्तों हमारी करंट अफेयर से कोई भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा। क्वेश्चन नंबर 25 है, हाल ही में all India debt and investment survey की रिपोर्ट के अनुसार हरियाणा राज्य ने ग्रामीण संपत्ति में कौन सा स्थान प्राप्त किया है? तो पहला स्थान प्राप्त किया। दोस्तों होता क्या है, इनकी भारत में जो एक सर्वे हुआ था उस सर्वे के हिसाब से पाया गया कि हरियाणा की ग्रामीण संपत्ति सबसे ज़्यादा है पूरे देश में। क्वेश्चन नंबर 26 है, हाल ही में मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने किस पुलिस अधिकारी को सम्मानित किया था? तो महरूफ अली को किया है। क्वेश्चन नंबर 27 है, हरियाणा राज्य में गीता महोत्सव की तर्ज पर किस उत्सव का आयोजन किया जाएगा? तो कृष्णा उत्सव या फिर कृष्णा महोत्सव का आयोजन किया जाएगा, श्री कृष्ण के बारे में बताया जाएगा इसमें। क्वेश्चन नंबर 28 है, हरियाणा के किस व्यक्ति को राष्ट्रपति द्वारा राष्ट्रीय सेवा योजना पुरस्कार सम्मानित किया गया है? तो आलोकनाथ पांडे को भी मिला है दोस्तों, और ये राष्ट्रीय सेवा योजना पुरस्कार 2019-20 कई व्यक्तियों को मिला हरियाणा से। क्वेश्चन नंबर 29 है, हरियाणा ने केंद्र से चंडीगढ़ की किस यूनिवर्सिटी में अपनी हिस्सेदारी मांगी है? तो पंजाब यूनिवर्सिटी में पहले हरियाणा की हिस्सेदारी होती थी, फिर उसे वापस ले लिया, अब खट्टर सरकार दोबारा से इसमें अपनी हिस्सेदारी मांग रही है। क्वेश्चन नंबर 30 है, हरियाणा के किस जिले में स्थित गौशाला में भ्रूण प्रत्यारोपित विधि अपनाई गई है? दोस्तों ये अपनाई गई पिंजौर में पड़ती कामधेनु गौशाला, और वहीं पर हरियाणा राज्य का पहला गौशाला अनुसंधान केंद्र भी है। और दोस्तों ये पहली ऐसी गौशाला जहां पर ये भ्रूण प्रत्यारोपित विधि अपनाई गई है।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इकतीस है, मुख्यमंत्री बागवानी फसल बीमा योजना में कितनी सब्जी फसलों को कवर किया जाएगा? तो 21 को किया जाएगा। दोस्तों वैसे तो ये एक जनवरी 2021 से लागू हो चुकी है, आपको याद रखना है, अब यहाँ पर योजना की बात हो रही है। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, हाल ही में हरियाणा राज्य की किस यूनिवर्सिटी को यूजीसी ने स्थायी मान्यता दी है? तो दोस्तों यूनिवर्सिटी है O S G U, Om Sterling Global University Hisar में स्थापित है। क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, हरियाणा सरकार राज्य में निर्यात को बढ़ावा देने के लिए किस ब्यूरो की स्थापना करेगी? तो एक्सपोर्ट प्रमोशन ब्यूरो की स्थापना की जाएगी। क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, हरियाणा के किस जिले में राज्य स्तरीय वाणिज्य उत्सव मनाया गया था? दोस्तों ये उत्सव मनाया गया था गुरुग्राम जिले में। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पैंतीस है, हरियाणा के किस रिटायर्ड आईएएस अधिकारी को केंद्र सरकार ने पर्यावरण प्रदूषण नियंत्रण प्राधिकरण का अध्यक्ष बनाया है? तो समीर पाल सरो को बनाया है। क्वेश्चन नंबर छत्तीस है, हरियाणा के किस साहित्यकार को केंद्र सरकार ने सुब्रमण्यम भारती पुरस्कार से सम्मानित किया है? माधव कौशिक को किया दोस्तों, और भिवानी से बिलोंग करते हैं। क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, हरियाणा के किस जिले के वीटा प्लांट को विदेशों में घी व दूध के पाउडर के निर्यात की मंजूरी मिली है? दोस्तों सिरसा को मिली है, सिरसा के वीटा प्लांट को, और ये हरियाणा का दूसरा ऐसा प्लांट है जो विदेशों में निर्यात करेगा। इससे पहले रोहतक वीटा वीटा प्लांट को भी मंजूरी मिल चुकी है। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, हरियाणा की किस लड़की को यंगेस्ट फीमेल मेंटलिस्ट का खिताब मिला है? तो चैतन्य दोस्तों ये सोनीपत से बिलोंग करती है। क्वेश्चन नंबर उनतालीस है, हरियाणा सरकार आईटीआई की कितने ट्रेडों में एडमिशन लेने पर लड़कियों को पाँच सौ रुपये प्रोत्साहन राशि देगी? तो सत्ताईस ट्रेडों में से इन दो जो भी सत्ताईस ट्रेड हरियाणा सरकार ने दी है उनमें से एडमिशन लेने पर पाँच सौ रुपये दिए जाएंगे, लेकिन मेवात जिले में हज़ार रुपये दिए जाएंगे। दोस्तों ये भी आपको याद रखना, तेरह सितंबर से योजना लागू हो चुकी है मेवात जिले में। क्वेश्चन नंबर चालीस है, हरियाणा राज्य में मॉर्निंग की तर्ज पर कहाँ पर पैराग्लाइडिंग की शुरुआत की जाएगी? तो दोस्तों इसकी शुरुआत कहाँ पर की जाएगी? तो इसकी शुरुआत की जाएगी हथनीकुंड बैराज तिलियार लेक, यानी कि तिलियार पर्यटन स्थल है दोस्तों, ये कहाँ पर पड़ता है? रोहतक में। क्वेश्चन नंबर इकतालीस है, हरियाणा की किस विधायक को पंजाबी रत्न सम्मान मिला है? ये मिला सीमा तिखरा को, बड़खल से विधायक हैं। क्वेश्चन नंबर बयालीस है, हरियाणा के खिलाड़ी केवल खारिया जो हिसार से बिलोंग करते हैं, इन्होंने अंडर 23 सीनियर कुश्ती चैंपियनशिप में कौन सा पदक जीता है? तो रजत पदक जीता है। क्वेश्चन नंबर तिरतालीस है, हरियाणा के किस जिले में पैरालंपिक भवन बनाया जाएगा? तो फरीदाबाद में बनाया जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौवालीस है, हाल ही में हरियाणा राज्य ने एनीमिया मुक्त भारत अभियान 2021 में कौन सा स्थान प्राप्त किया है? तो हरियाणा ने चौथा स्थान प्राप्त किया है और 2020 वाले में पहला स्थान प्राप्त किया था। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस है, कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय द्वारा देश के कितने वैज्ञानिकों को गोयल पुरस्कार दिया जाएगा? तो चार को दिया जाएगा दोस्तों। कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय ने इनका चयन किया है। Professor N K Mehra, professor Ajay Ghosh, professor Shyam Sundar, professor Rohini Godbole.
क्वेश्चन नंबर छियालीस है, हरियाणा राज्य के दीनबंधु सर छोटूराम के जीवन पर आधारित sir Chhoturam writings and speeches नामक पुस्तक के पांचवें संस्करण का विमोचन किसने किया था? तो इसका विमोचन किया था दोस्तों एम के वेंकैया नायडू ने। और इसी दिन गुरुग्राम में उपराष्ट्रपति एम के वेंकैया नायडू ने पैरालंपिक खिलाड़ियों को भी सम्मानित किया था गुरुग्राम जिले में। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस है, हरियाणा के किस मंत्री को shining Sikh youth of India award मिला है? तो मिला संदीप सिंह को, एक खेल मंत्री हरियाणा के। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस है, हरियाणा के कितने शहरों को देश के 50 सबसे प्रदूषित शहरों में शामिल किया गया? तो सात को शामिल किया गया है। क्वेश्चन नंबर उनचास है, हरियाणा के किस जिले में मछली बाजार बनाया जाएगा? तो गुरुग्राम में बनाया जाएगा। क्वेश्चन नंबर पचास है, हरियाणा सरकार ने जल संरक्षण अभियान का गुडविल एम्बेसडर किसे नियुक्त किया है? तो दोस्तों मनिका शौकंद को इसका गुडविल एम्बेसडर नियुक्त किया गया है। और ये मनिका शौकंद जीत के उचाला से बिलोंग करती है और ये पहले मेरा पानी मेरी विरासत योजना की भी ब्रांड एम्बेसडर रह चुकी है। क्वेश्चन नंबर इक्यावन है, हरियाणा सरकार राज्य के कितने ब्लॉकों में पशु चिकित्सा मोबाइल वैन चलाएगी? तो 140 ब्लॉकों में चलाई जाएगी। क्वेश्चन नंबर बावन है, हरियाणा सरकार ने नहरी पानी की चोरी को रोकने के लिए किस सिस्टम की शुरुआत की है? तो आरटीडीएस सिस्टम की शुरुआत की है, real time data acquisition system है ये। क्वेश्चन नंबर तिरपन है, हरियाणा के किस पुलिस अधिकारी को लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड 2021 मिला है? दोस्तों ये मिला रोशन लाल खटकड़ को और ये जींद के नगुरा गांव के रहने वाले हैं। क्वेश्चन नंबर चौवन है, हरियाणा के खिलाड़ी नीरज चोपड़ा ने कौन बनेगा करोड़पति में कितने रुपए की राशि जीती है? तो उन्होंने 25 लाख रुपए की राशि जीती है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पचपन है, हरियाणा के किस जिले में राज्य स्तरीय योग प्रतियोगिता का आयोजन करवाया गया था? गुरुग्राम में करवाया गया था। क्वेश्चन नंबर छप्पन है, हरियाणा के किस जिले में राज्य का पहला प्रौद्योगिकी केंद्र स्थापित किया गया है? दोस्तों राज्य का पहला रोहतक में स्थापित किया गया, एम एस एम ई के द्वारा स्थापित किया है, इनकी सूक्ष्म लघु उद्योग के द्वारा। क्वेश्चन नंबर सत्तावन है, हरियाणा राज्य के किस स्वास्थ्य केंद्र को केंद्र सरकार से पुरस्कार से सम्मानित किया केंद्र सरकार ने? तो सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र, प्राइमरी स्वास्थ्य केंद्र और अर्बन प्राइमरी स्वास्थ्य केंद्र सभी को सम्मानित किया है। क्वेश्चन नंबर अठावन है, हरियाणा राज्य की गुरु जम्भेश्वर यूनिवर्सिटी को नेशनल इंस्टीट्यूशनल फ्रेमवर्क रैंकिंग 2021 में कौन सा स्थान मिला है? जेजी यूनिवर्सिटी को मिला दोस्तों अट्ठासीवां और हिसार में स्थापित है, उन्नीस सौ पचानवे में इसकी स्थापना हुई थी। क्वेश्चन नंबर उनसठ है, हरियाणा राज्य ने इनलैंड फिश कल्चर में देश में कौन सा स्थान प्राप्त किया है? तो हरियाणा ने पहला स्थान प्राप्त किया दोस्तों। है क्या ये इनकी मछली उत्पादन में हरियाणा ने पहला स्थान प्राप्त किया है और पूरे भारत में छियानवे सौ किलोग्राम प्रति हेक्टेयर की दर से प्रथम स्थान पर रहा है। क्वेश्चन नंबर साठ है, हरियाणा सरकार ने मुख्यमंत्री विवाह शगुन योजना की राशि को इक्यावन हजार रुपये से बढ़ाकर कितना कर दिया है? तो इक्यात्तर हजार रुपये कर दिया है दोस्तों। और ये बीपीएल परिवार के लिए अलग है, उनकी को भी ग्यारह से बढ़ाकर शायद इकतीस और इक्कीस कर दिया है।
क्वेश्चन नंबर इकसठ है, हरियाणा के कितने जिलों से देश का सबसे लंबा दिल्ली मुंबई हाईवे एक्सप्रेस गुजरेगा? तो दे हरियाणा से तीन जिलों से गुजरेगा दोस्तों, गुरुग्राम, पलवल, नूह, और एक लगभग हरियाणा में एक सौ एक सौ साठ किलोमीटर लंबा होगा, ये भी आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर बासठ है, हरियाणा की पानीपत रिफाइनरी को राजभाषा के क्षेत्र में कौन सा पुरस्कार मिला है? तो राजभाषा कृति पुरस्कार मिला है। क्वेश्चन नंबर तिरसठ है, हरियाणा राज्य ने देश में चार्जशीट दाखिल करने में कौन सा स्थान प्राप्त किया? तो तैंतीसवां स्थान प्राप्त किया है। क्वेश्चन नंबर चौंसठ है, हरियाणा के किस गांव में स्थित हवेली से अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम के सिक्के मिले हैं? तो कवाली गांव पड़ता है दोस्तों रेवाड़ी में। क्वेश्चन नंबर पैंसठ है, हरियाणा के किस जिले के खिलाड़ी निर्चरा का चयन फ्रांस के वर्सालिस में आयोजित विश्व डीफ जूडो चैंपियनशिप के लिए हुआ है? तो निर्चरा बिलोंग करता है झज्जर जिले से। क्वेश्चन नंबर छियासठ है, हरियाणा के किस शिक्षक को राष्ट्रीय नवाचार अवार्ड मिला है? तो विजय डॉक्टर विजय चावला को। क्वेश्चन नंबर सड़सठ है, हरियाणा सरकार ने किस जिले में लड़कियों के आईटीआई में एडमिशन लेने पर एक हज़ार रुपये की प्रोत्साहन राशि देने की योजना शुरू की है? तो मेवात में की है दोस्तों, और इकलौते मेवात जिले में हज़ार रुपये मिलेंगे, बाकी इक्कीस जिलों में पाँच सौ रुपये मिलेंगे। क्वेश्चन नंबर अड़सठ है, हरियाणा राज्य के गेहूं एवं जौ अनुसंधान संस्थान करनाल ने गेहूं की कौन सी दो नई किस्में विकसित की है? तो डी बी तीन सौ बत्तीस और डी बी तीन सौ सताईस है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर उनहत्तर है, हरियाणा के किस शहर ने देश में कोविड की वैक्सीन देने में पहला स्थान प्राप्त किया? तो चंडीगढ़ ने किया दोस्तों, जो इसे टारगेट दिया था सबसे पहले इसने पूरा किया है वैक्सीनेशन की एक या दो डोज देने में। क्वेश्चन नंबर सत्तर है, हाल ही में हरियाणा से संबंधित किस क्रिकेटर को पीसी चंद्रा पुरस्कार 2021 मिला है? तो कपिल देव को मिला है। क्वेश्चन नंबर इकहत्तर है, हरियाणा राज्य के मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने किस देश को अंतर्राष्ट्रीय सूरजकुंड क्राफ्ट मेला 2023 में सहयोगी देश के रूप में आमंत्रित किया था? तो पोलैंड को आमंत्रित किया है। क्वेश्चन नंबर बहत्तर है, हरियाणा के किस यूनिवर्सिटी के छात्र विपिन शर्मा का ग्लोबल स्टूडेंट प्राइज 2021 में नाम शामिल हुआ है? तो एच सी यू इनके हरियाणा सेंट्रल यूनिवर्सिटी महेंद्रगढ़ में स्थापित है, इसके छात्र है विपिन शर्मा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तिहत्तर है, हरियाणा के किस जिले में मेगा फूड पार्क स्थापित किया जाएगा? दोस्तों इंपॉर्टेंट है ये, सोनीपत और रोहतक में स्थापित किया जाएगा। पहले चार थे, अब ये दो स्थापित हो जाएंगे, कुल छह हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर चौहत्तर है, हरियाणा के किस जिले में स्थित बीरबल का छत्ता मिर्जा अली जहाँ की बावड़ी का जीर्णोद्धार किया जाएगा? तो महेंद्रगढ़ में है और लगभग इन पर तीन तीन यानी कि छह करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। क्वेश्चन नंबर पचहत्तर है, हरियाणा के किस जिले के दिव्यांग अजय कुमार ने सियाचिन ग्लेशियर पर चढ़ाई करके नया रिकॉर्ड बनाया? दोस्तों रेवाड़ी से बिलोंग करते हैं और ये दिव्यांग थे, इसलिए आपके लिए इंपॉर्टेंट है।
क्वेश्चन नंबर छिहत्तर है, हरियाणा राज्य ने चौवालीसवीं राष्ट्रीय जूनियर बालिका हैंडबॉल चैंपियनशिप में कौन सा पदक जीता है? स्वर्ण पदक जीता है, पर पहले स्थान पर हिमाचल प्रदेश को हराकर। क्वेश्चन नंबर सतहत्तर है, हरियाणा सरकार ने वर्ष दो हज़ार इक्कीस बाईस में कितने हजार सोलर पंप लगाने का लक्ष्य रखा है? दोस्तों दो हज़ार इक्कीस बाईस में बाईस हजार सोलर पंप लगाने का लक्ष्य रखा है। क्वेश्चन नंबर अठहत्तर है, हरियाणा के किस संस्थान ने आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन तकनीक से बकरियों के क्लोन बनाए हैं? तो केंद्रीय भेड़ प्रजनन फार्म हिसार ने क्लोन बनाए हैं। और दोस्तों ये तकनीक क्या आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन तकनीक है और केंद्रीय भेड़ प्रजनन संस्थान ये पड़ता दोस्तों हिसार में, और पचास बकरियों पर इसका ट्रायल किया था जो सफलतापूर्वक लागू हुआ और इनसे जन्मे बीटल नस्ल के बकरे या बकरी तंदुरुस्त पैदा हुए हैं। क्वेश्चन नंबर उनासी है, हरियाणा के किस जिले में उत्तर भारत का पहला अर्ली केयर सेंटर खोला जाएगा? तो रोहतक में खोला जाएगा। क्वेश्चन नंबर अस्सी है, हरियाणा के किस जिले में जूनियर नेशनल रेसलिंग चैंपियनशिप का आयोजन किया जाएगा? तो चैंपियनशिप का आयोजन किया जाएगा दोस्तों हिसार जिले में, हिसार जिले में इसका आयोजन किया जाएगा। क्वेश्चन नंबर इक्यासी है, हरियाणा सरकार ने वर्ष दो हज़ार बाईस तक राज्य में कितने प्रतिशत कुपोषण को कम करने का लक्ष्य रखा है? तो छः प्रतिशत। क्वेश्चन नंबर बयासी है, हरियाणा राज्य में खेलो इंडिया यूथ गेम का आयोजन कब करवाया जाएगा? तो पाँच फरवरी से लेकर चौदह फरवरी दो हज़ार बाईस को करवाया जाएगा। क्वेश्चन नंबर तिरासी है, हरियाणा की किस छात्रा का इसरो में चयन हुआ है? तो शिवांशी यादव दोस्तों, और हरियाणा एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी हिसार की छात्रा है ये, और शिवांशी यादव रेवाड़ी जिले के गांव कुशपुरा की रहने वाली है। क्वेश्चन नंबर चौरासी है, हरियाणा के खिलाड़ी नीरज चोपड़ा के नाम से किस राज्य में राजमार्ग का उद्घाटन किया गया है? तो कर्नाटक में किया गया है। और कहाँ पर किया गया है? तो दोस्तों इनके माता पिता इनकी सरोज देवी और पिता सतीश कुमार ने वेलारी कर्नाटक में इंस्पायर इंस्टीट्यूट ऑफ सपोर्ट के एक सम्मान समारोह में इस नीरज चोपड़ा मार्ग का उद्घाटन किया है। क्वेश्चन नंबर पिचासी है, हरियाणा राज्य से कितनी बेटियों का इटली अंतर्राष्ट्रीय जूनियर जूडो प्रतियोगिता के लिए चयन हुआ है? दो का हुआ है और ये छः से दस अक्टूबर तक खेली जाएगी इटली में, और इसमें गुरुग्राम की सिमरन है और हिसार की रितु वर्मा है। क्वेश्चन नंबर छियासी है, हरियाणा के किस जिले में राज्य का पहला सपोर्ट इंजरी रिहेबिलिटेशन सेंटर बनाया जाएगा? तो पंचकुला बनाया जाएगा, राज्य स्तरीय और पहला। क्वेश्चन नंबर सतासी है, हरियाणा के किस छात्र ने networking for and user as reachable organised next mobile app बनाया दोस्तों? किसने बनाया? तो गौरव ने बनाया दोस्तों, और यमुनानगर जिले से बिलोंग करते हैं। और राष्ट्रपति ने इन्हें किस अवार्ड से सम्मानित किया है? तो राष्ट्रपति ने इन्हें इंस्पायर अवार्ड मानक से भी सम्मानित किया है। और ये दोस्तों है क्या, अगर मान लो आप भी किसी इलाके ऐसे इलाके में गए हैं पर आपकी सिम नहीं है, आप दूसरी सिम का नेटवर्क से बात करते हैं, कुछ ऐसी ऐप बनाई इन्होंने। क्वेश्चन नंबर अठासी है, हरियाणा के किस जिले ने राज्य में सबसे ज़्यादा महिलाओं का स्वयं सहायता समूह बनाने में प्रथम स्थान प्राप्त किया है? तो करनाल ने।
क्वेश्चन नंबर नवासी है, हरियाणा के किस कॉलेज ने नेशनल इंस्टीट्यूशनल रैंकिंग फ्रेमवर्क 2021 में प्रथम स्थान प्राप्त किया है? दोस्तों बात यहाँ पर कॉलेज की हो रही है, तो कॉलेज में पहला स्थान प्राप्त किया दोस्तों हरियाणा एग्री विश्वविद्यालय, यानी कि इस यूनिवर्सिटी में एक कॉलेज पढ़ता है, इंदिरा चक्रवर्ती गृह विज्ञान विश्वविद्यालय ने प्रथम स्थान प्राप्त किया है। क्वेश्चन नंबर नब्बे है, हरियाणा राज्य ने वर्ष 2021-22 में सोलर पंपों की स्थापना करने में देश में कौन सा स्थान प्राप्त किया है? दोस्तों 2020-21 में स्थान प्राप्त किया दोस्तों पहला, पंद्रह हजार पंपों का लक्ष्य रखा था, जिनमें से चौदह हजार छह सौ अड़तालीस पंप लगाकर देश में पहला स्थान प्राप्त किया है और 2021-22 में बाईस हजार सोलर पंप लगाने का लक्ष्य भी रखा है। क्वेश्चन नंबर इक्यानवे है, हरियाणा के किस जिले के किसान संजय यादव को जल संरक्षण अवार्ड मिला है? तो रेवाड़ी के दारूवाड़ा के संजय को मिला है दोस्तों, और चौधरी चरण सिंह हरियाणा यूनिवर्सिटी की तरफ से इन्हें दिया गया है। क्वेश्चन नंबर बानवे है, हरियाणा उर्दू अकादमी द्वारा प्रकाशित सूफी संत और समाज नामक पुस्तक का लेखक कौन है? तो इस पुस्तक के लेखक है दोस्तों हरबंस सिंह, और इस पुस्तक का लोकार्पण हरियाणा अकादमी भवन में केंद्रीय अकादमी के उपाध्यक्ष माधव कौशिक और उर्दू अकादमी के उपाध्यक्ष डॉक्टर चंद्रा तिरखा द्वारा किया गया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तिरानवे है, हरियाणा के किस जिले के राष्ट्रीय राजमार्ग पर वायुसेना के विमानों की लैंडिंग के लिए हवाई पट्टियां बनाई जाएगी? तो सिरसा में पड़ता दोस्तों राष्ट्रीय राजमार्ग नौ पर बनाई जाएगी, ताकि यहाँ पर वायुसेना के विमानों की इमरजेंसी लैंडिंग की जाए और हाईवे पर पाँच किलोमीटर की सड़क को पट्टी में बदला जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौरानवे है, हरियाणा के किस महिला खिलाड़ी को the great wall of India कहा गया है? तो सविता पुनिया को कहा गया है और यह हॉकी टीम की एक बेस्ट गोलकीपर है। क्वेश्चन नंबर पिचानवे है, हरियाणा का नया लोकायुक्त किसे बनाया गया दोस्तों? ये लोकायुक्त बनाया गया हरिपाल वर्मा को और ये हरियाणा के पांचवें लोकायुक्त है। क्वेश्चन नंबर छियानवे है, हरियाणा के किस कंपनी को उत्कृष्ट ऊर्जा कुशल यूनिट पुरस्कार मिला है? तो किस कंपनी को मिला है? तो Jindal stainless Hisar limited company को यह पुरस्कार मिला है और यह पुरस्कार ऊर्जा प्रबंधन उत्कृष्टता से जुड़े बाईसवें राष्ट्रीय सम्मान समारोह में दिया गया है। क्वेश्चन नंबर सतानवे है, हरियाणा की किस महिला को पुष्पा हरिराम पंजाबी एनएसएस नेतृत्व अवार्ड मिला है? तो डॉक्टर आरती गौड़ को मिला है दोस्तों, और ये चौधरी देवीलाल में एक प्रोफेसर या निदेशक है। क्वेश्चन नंबर अठानवे है, हरियाणा सरकार ने राज्य में किस वर्ष तक तंबाकू पर बैन लगा दिया? तो सितंबर 2022 तक है। क्वेश्चन नंबर निन्यानवे है, हरियाणा की किस दूरदर्शन रिले केंद्र को केंद्र सरकार ने इकतीस अक्टूबर 2021 से बंद करने के आदेश जारी किए हैं? तो नारनौल और रेवाड़ी में पड़ता है एक दूरदर्शन रिले केंद्र को।
क्वेश्चन नंबर सौ है, हरियाणा विश्वविद्यालय शिक्षा बोर्ड ने भिवानी ने ऑनलाइन मार्कशीट व अन्य डॉक्यूमेंट के लिए किस साल तक का रिकॉर्ड ऑनलाइन किया है? दोस्तों आपकी निजी जिंदगी के लिए क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इनकी 1970 के बाद जिन में विद्यार्थियों ने दसवीं की हो, भिवानी किस बोर्ड से या ओपन से की हो, या हरियाणा भिवानी बोर्ड ओपन से बारहवीं की हो या जेबीटी की हो, सब की अब हम डीएमसी मार्कशीट ऑनलाइन ले सकते हैं, हमें वहाँ पर जाने की जरूरत नहीं है, हमें आवेदन करना हो इनकी साइट से। क्वेश्चन नंबर 101 है, हरियाणा में कहाँ पर एफ आर के प्लांट स्थापित किया जाएगा? तो प्लांट स्थापित किया जाएगा तरावंडी करनाल में स्थापित किया जाएगा। क्वेश्चन नंबर 102 है, हरियाणा के पंचकुला जिले में साहसिक खेलों का शुभारंभ किसने किया है? तो मनोहर लाल ने किया है उनतीस सितंबर 2021 से। क्वेश्चन नंबर 103 है, हरियाणा के इलाहाबाद विधानसभा सीट पर राज्य का कौन सा उपचुनाव होगा? दोस्तों राज्य का छत्तीसवां उपचुनाव होगा और इस सीट पर 30 अक्टूबर को उपचुनाव होगा और 2 नवंबर को नतीजे जारी होंगे। और इस सीट से अभय सिंह चौटाला ने अब इस्तीफा दिया था, 27 जनवरी 2021 को इस्तीफा दिया था, ये भी आपको याद रखना है। और इस सीट पर पहले दो उपचुनाव हो चुके हैं 1970 में और 2010 में, और अब 2021 में तीन उपचुनाव हो गए, तीसरा उपचुनाव होगा इस सीट पर और इस सिरसा जिले में पड़ती है इलाहाबाद। क्वेश्चन नंबर 104 है, हरियाणा राज्य के किस विभाग ने हुनर ऐप को तैयार किया है? तो कौशल हरियाणा कौशल विकास मिशन ने इस ऐप को तैयार किया है। और इस ऐप के साथ ही समर्पण पोर्टल का शुभारंभ किया था मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने 25 सितंबर को पंडित दीनदयाल उपाध्याय की जयंती पर। और दोस्तों ये हुनर ऐप क्या है? तो रोजगार से संबंधित है, जो रोजगार के बारे में जानकारी या प्रशिक्षण देगी हरियाणा सरकार। क्वेश्चन नंबर 105 है, हरियाणा राज्य ने फूड इंडेक्स 2021 में देश में कौन सा स्थान प्राप्त किया है? तो इस इंडेक्स में हरियाणा ने बारहवां स्थान प्राप्त किया है और खाद्य सुरक्षा के पांच मानकों के आधार पर यह रैंकिंग जारी की गई है। इसमें हरियाणा बारहवें पर रहा है और पहले पर रहा दोस्तों गुजरात, दूसरे पर केरल। और इस रैंकिंग में हरियाणा ने 100 में से सैंतालीस स्कोर किया है और पिछले साल हरियाणा इस रैंकिंग में सोलहवें स्थान पर था। क्वेश्चन नंबर 106 है, हरियाणा सरकार ने किस फसल को भावांतर भरपाई योजना में शामिल किया है? तो बाजरा को शामिल किया है। क्वेश्चन नंबर 107 है, हरियाणा के किस जिले के छात्र गौरव सिंह को राष्ट्रपति द्वारा इंस्पायर अवार्ड मानस के सम्मानित किया? दोस्तों यमुनानगर से बिलोंग करते हैं। क्वेश्चन नंबर 108 है, हरियाणा के किस जिले में अमेजन इंडिया कंपनी अपना सातवां आपूर्ति केंद्र स्थापित करेगी? तो गुरुग्राम में स्थापित किया जाएगा। क्वेश्चन नंबर 109 है, हरियाणा के राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान कुरुक्षेत्र ने नेशनल इंस्टीट्यूशनल फ्रेमवर्क रैंकिंग 2021 में कौन सा स्थान प्राप्त किया है? तो चौवालीसवां स्थान प्राप्त किया है। क्वेश्चन नंबर 110 है, हरियाणा से कितने खिलाड़ी साठवें राष्ट्रीय ओपन एथलेटिक चैंपियनशिप में हिस्सा लेंगे? तो 70 खिलाड़ी हिस्सा लेंगे दोस्तों।
क्वेश्चन नंबर 111 है, हाल ही में किस तारीख को हरियाणा के अंबाला जिले में राफेल विमानों को लाए हुए एक साल हुई है? तो 10 सितंबर 2021 को एक साल हो चुकी है, क्योंकि 10 सितंबर 2020 को लाए गए थे। और इस लाने वालों में हरियाणा से रोहित कटारिया थे दोस्तों, रोहतक के बसी गांव से। क्वेश्चन नंबर 112 है, हरियाणा के खिलाड़ी नीरज चोपड़ा को किस कंपनी ने ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो Tata AIA life insurance company है ये। क्वेश्चन नंबर 113 है, हरियाणा सरकार राज्य के कितने गांव में पार्क कम व्यायामशाला स्थापित करेगी? तो 1025 गांव में स्थापित किए जाएंगे। क्वेश्चन नंबर 114 है, हरियाणा राज्य ने दूसरी बार crime and criminal tracking network and system में कौन सा स्थान प्राप्त किया? दोस्तों पहला स्थान प्राप्त किया है और रैंकिंग पहले भी जारी हुई थी जून में, तब भी पहला स्थान प्राप्त किया था, फिर जुलाई में जारी हुई जब जब भी दूसरा स्थान प्राप्त किया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 115 है, हरियाणा राज्य के कितने जिलों में सीवरेज ट्रीटमेंट प्लांट के तहत सूक्ष्म सिंचाई परियोजना को मंजूरी दी गई है? तो छह राज्यों छह जिलों में मंजूरी दी गई है। क्वेश्चन नंबर 116 है, हरियाणा राज्य में कितने वाहन फिटनेस सेंटर खोले जाएंगे? तो 15 खोले जाएंगे दोस्तों। हरियाणा में अब तक एक ही था, वो भी रोहतक जिले में। क्वेश्चन नंबर 117 है, हरियाणा के किस जिले में मारुति सुजुकी कंपनी अपना दूसरा प्लांट स्थापित करेगी? तो सोनीपत के खरखोदा में किया जाएगा, 900 एकड़ जमीन पर, और पहला स्थापित किया था इन्होंने गुरुग्राम में। क्वेश्चन नंबर 118 है, हरियाणा कृषि विश्वविद्यालय ने बाजरे की किस नई किस्म को विकसित किया है? तो एल एच बी सड़सठ को। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 119 है, हरियाणा के किस जिले में स्थित डोसी हिल्स को पर्यटन स्थल के रूप में विकसित किया जाएगा? तो महेंद्रगढ़ में पड़ती है। क्वेश्चन नंबर 120 है, हरियाणा राज्य के किस एकमात्र यूनिवर्सिटी को Times Higher Education World University ranking 2020-22 में स्थान मिला? तो जेजी यूनिवर्सिटी को मिला दोस्तों। 1000 और 1201 के बीच में से यह रैंकिंग मिली है। क्वेश्चन नंबर 121 है, हरियाणा राज्य के तीसरे सर्वे की शुरुआत किसने की है? सीरो सर्वे की, तो अनिल विज ने की है। दोस्तों कई बच्चे कहेंगे सर ये बहुत ज़्यादा क्वेश्चन हो गए। दोस्तों क्वेश्चन ज़्यादा नहीं है, मैं आपको सारे क्वेश्चन करवा रहा हूँ ताकि आपका एक भी क्वेश्चन ना छूटे। अगर आपको वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। और अगर आपको पीडीएफ चाहिए कि दो साल की जो हरियाणा पुलिस में आ सकती है तो लिंक नीचे या फिर What's app पर मैसेज कर सकते हैं। और टेलीग्राम से जरूर जुड़े नई जानकारी के लिए। क्वेश्चन नंबर 122 है, हाल ही में सितंबर में जारी ताज़ा टी ट्वेंटी रैंकिंग में हरियाणा की बल्लेबाज शेफाली वर्मा कौन से स्थान पर है? दोस्तों यहाँ पर टी ट्वेंटी की बात हो रही तो इसमें शेफाली वर्मा पहले स्थान पर है कई महीनों से। क्वेश्चन नंबर 123 है, हरियाणा के किस जिले की मीनाक्षी ने इंडिया बुक ऑफ रिकॉर्ड में अपना नाम दर्ज करवाया? तो जींद से बिलोंग करती है। क्वेश्चन नंबर 124 है, हरियाणा के किस जिले में Indo Israel centre for excellence बनाया जाएगा? तो हिसार में बनाया जाएगा।
क्वेश्चन नंबर 125 है, हरियाणा राज्य के खिलाड़ियों ने टोक्यो पैरालंपिक में कुल कितने पदक जीते हैं? टोक्यो पैरालंपिक में दोस्तों छह पदक जीते हैं। पांच खिलाड़ियों ने छह पदक जीते हैं, ये भी आपको याद रखना है क्योंकि एक खिलाड़ी ने दो पदक जीते हैं, वो आगे आगे हम पढ़ लेंगे। और दोस्तों एक बात और बता देता हूँ आपको, जो भी हरियाणा पुलिस का पेपर आएगा उसमें टोक्यो ओलंपिक और टोक्यो पैरालंपिक में आपको क्वेश्चन जरूर देखने को मिलेंगे। पहले भी कह चुका हूँ, रट के जाना है। और अब हरियाणा महिला पुलिस पेपर से पहले भी कहा था, उसमें ओलंपिक का एक क्वेश्चन पूछा गया था, अब भी कह रहा हूँ पूछा जाएगा। क्वेश्चन नंबर 126 है, हरियाणा सरकार ने हरियाणा कौशल रोजगार निगम का पहला सीईओ किसे नियुक्त किया है? तो इस रोजगार निगम का पहला सीईओ नियुक्त किया है दोस्तों शरणदीप कौर बराड़ को। क्वेश्चन नंबर 127 है, हरियाणा पुलिस विभाग ने 112 इमरजेंसी नंबर में बेहतर सेवा देने के लिए कितने पुलिस अधिकारियों को सम्मानित किया है? दोस्तों ये पहली बार सम्मानित किया है, इसलिए आपके लिए इंपॉर्टेंट है, और ये पहली बार 15 पुलिस अधिकारियों को सम्मानित किया है। और हरियाणा पुलिस महानिदेशक प्रशांत कुमार अग्रवाल ने ये सम्मानित किया, जो भी उन्होंने पुलिस अधिकारियों ने सेवा दी है लोगों को। और इसके तहत दोस्तों ये जुलाई माह के लिए और अगस्त माह के लिए सम्मानित किया, दोनों के लिए इकट्ठा सम्मानित किया है। आप यहाँ से पढ़ सकते हैं दोस्तों इनके नाम बता देता हूँ, बाकी फिर भी आपको मैं यहाँ पर जुलाई के लिए दोस्तों सूर्यरीता देवी को मिला सर्वश्रेष्ठ कम्युनिकेशन ऑफिसर का पुरस्कार, हेड कांस्टेबल हेड कांस्टेबल ज्ञानचंद और हेड कांस्टेबल अंकुर को मिला है सर्वश्रेष्ठ डिस्पैच अधिकारी का पुरस्कार, सोनीपत ईआरपी को मिला है और पुरुषोत्तम और कांस्टेबल मनीष को मिला बेस्ट ईआरपी वाहन श्रेणी का पुरस्कार। और अगस्त में भी दोस्तों ऐसे ही मिला, पढ़ ले लेना, पीडीएफ से आपको आसानी से समझ में आएगा। क्वेश्चन नंबर 128 है, हरियाणा में कहाँ प्रदेश का पहला स्मार्ट एयर प्यूरीफायर टावर बनाया गया है? दोस्तों चंडीगढ़ में बनाया गया और देश का पहला होगा दोस्तों, और दिल्ली में भी स्थापित किया गया ये। क्वेश्चन नंबर 129 है, अंतर्राष्ट्रीय हरियाणा एजुकेशन सोसाइटी का शुभारंभ किसने किया है? तो मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने किया दोस्तों, दिल्ली में स्थित हरियाणा भवन से। क्वेश्चन नंबर 130 है, हरियाणा के किस जिले में बेटी बैडमिंटन खेलों कप 2021 का आयोजन किया गया था? तो गुरुग्राम में किया गया था। क्वेश्चन नंबर 131 है, हरियाणा राज्य में पहली बार किस जिले में दुर्लभ प्रजाति का लिटिल बिटरेन पक्षी देखा गया और ये पहली बार देखा गया हरियाणा में? तो मांडोठी गांव पड़ता है दोस्तों झज्जर में, वहां पर देखा गया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 132 है, हरियाणा सरकार ने अगले पाँच वर्षों में कितने प्रतिशत भूजल की कमी को दूर करने का लक्ष्य रखा हरियाणा में? तो 50 प्रतिशत। क्वेश्चन नंबर 133 है, चंडीगढ़ का नया गृह सचिव किसे नियुक्त किया गया है? तो नितिन यादव को।
क्वेश्चन नंबर एक सौ चौंतीस है, हरियाणा के किस जिले की वर्षा आर्य ने गोल्डन बुक ऑफ रिकॉर्ड में अपना नाम दर्ज करवाया? तो ये आर्य बिलोंग करती पानीपत से। क्वेश्चन नंबर एक सौ पैंतीस है, हरियाणा की किस बेटी ने मिस टीन यूनिवर्स 2021 का खिताब जीता है? दोस्तों सितंबर की बात है तो अंजेलिना राणा ने जीता और रोहतक से बिलोंग करती है। क्वेश्चन नंबर एक सौ छत्तीस है, हरियाणा के खिलाड़ी सिहराज अंदाना एक ही पैरालंपिक में दो पदक जीतने वाले कौन से भारतीय खिलाड़ी बने हैं? दोस्तों ये ऐसा करने वाले देश के दूसरे खिलाड़ी बने हैं एक ही पैरालंपिक में दो पदक जीतने वाले, और ये फरीदाबाद के तिमांग गांव से बिलोंग करते हैं। और इन्होंने 10 मीटर एयर पिस्टल में कांस्य पदक और 50 मीटर पिस्टल एसएच में रजत पदक जीता, ये भी आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर एक सौ सैंतीस है, हरियाणा राज्य में सबसे पहले कितने जिलों को बिजली फॉल्ट मुक्त किया जाएगा? तो दो को गुरुग्राम व पंचकुला को। क्वेश्चन नंबर एक सौ अड़तीस है, हरियाणा के किस जिले में गुप्त वंश की दीवार के अवशेष मिले हैं? तो फतेहाबाद में एक बट्टू गांव पड़ता है और उस बट्टू गांव में कर्णकोट से मिले। दोस्तों यहाँ पर कई अवशेष मिल चुके हैं। क्वेश्चन नंबर एक सौ उनतालीस है, हरियाणा के किस जिले में राज्य का दूसरा भारतीय मानक संस्थान कार्यालय खोला जाएगा? तो पानीपत में खोला जाएगा और दोस्तों ये हरियाणा का दूसरा होगा, पहला ये फरीदाबाद जिले में था, अब दूसरा पानीपत में खोला जाएगा। क्वेश्चन नंबर एक सौ चालीस है, हरियाणा के किस एकमात्र शिक्षक को राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार दिया गया है? तो ममता पालीवाल को और भिवानी से बिलोंग करती है और गणित की अध्यापिका है। क्वेश्चन नंबर एक सौ इकतालीस है, हरियाणा के झज्जर जिले के गांव शमशेरपुर माजरा में ऑक्सीजन का शुभारंभ किसने किया था? तो मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने। क्वेश्चन नंबर एक सौ बयालीस है, हरियाणा राज्य में कब पैंतीसवें अंतर्राष्ट्रीय सूरजकुंड हस्ती मेले का आयोजन किया जाएगा? तो चार से लेकर बीस फरवरी दो हज़ार बाईस को। क्वेश्चन नंबर एक सौ तिरतालीस है, हरियाणा राज्य में सबसे पहले कितने जिलों के राशन डिपो को ग्राहक सेवा केंद्र में बदला जाएगा? तो दो जिलों को बदला जाएगा, सबसे पहले पायलट प्रोजेक्ट के रूप में सिरसा व करनाल को। क्वेश्चन नंबर एक सौ चौवालीस है, हरियाणा सरकार ने अंबाला जिले के शहीदी स्मारक में प्रदर्शित होने वाली वस्तुओं के रखरखाव की जिम्मेवारी किस विश्वविद्यालय को दी है? तो पीएलसी सुपर यूनिवर्सिटी दोस्तों ये रोहतक में स्थापित है, यानी कि Pandit Lakhmi Chand state visual art university, ये कुछ इस तरह से फुल फुल फॉर्म इसकी। क्वेश्चन नंबर एक सौ पैंतालीस है, हरियाणा के खिलाड़ी मनीष नरवाल ने टोक्यो पैरालंपिक में किस खेल में गोल्ड मेडल जीता है? तो उन्होंने शूटिंग में जीता दोस्तों मनीष नरवाल ने, और 50 मीटर पिस्टल शूटिंग में स्वर्ण पदक जीता है। और मनीष नरवाल मूल रूप से सोनीपत के हैं, लेकिन ये कई सालों से फरीदाबाद जिले के बल्लभगढ़ में रहते हैं। क्वेश्चन नंबर एक सौ छियालीस है, हरियाणा के किस खिलाड़ी ने टोक्यो पैरालंपिक के तीरंदाजी प्रतियोगिता में देश को पहला मेडल दिलवाया है? तो दोस्तों ये हरविंद सिंह है और कैथल से बिलोंग करते हैं।
नेक्स्ट दोस्तों आपको याद रखना है, इन्होंने मेडल दिलवाया, पहला आपको भी याद रखने हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एक सौ सैंतालीस है, हरियाणा राज्य के सिविल सचिवालय में डिजिटल सूचना पट का उद्घाटन किसने किया है? तो मनोहर लाल ने किया दोस्तों। क्वेश्चन नंबर एक सौ अड़तालीस है, हरियाणा सरकार ने हरियाणा पुलिस कॉरपोरेशन का चेयरमैन किसे नियुक्त किया है? तो पी के अग्रवाल ये हरियाणा के नए डीजीपी भी है और इन्हें हरियाणा पुलिस कॉरपोरेशन का चेयरमैन भी नियुक्त किया गया है। क्वेश्चन नंबर एक सौ उनचास है, हाल ही में किस जिले में मोबाइल वाटर टेस्टिंग लैब का शुरुआत हुई? सितंबर में सितंबर में शुरुआत हुई भिवानी जिले में। क्वेश्चन नंबर एक सौ पचास है, हरियाणा राज्य में नया जेल महानिदेशक किसे नियुक्त किया है? तो मोहम्मद अकील को नियुक्त किया दोस्तों। और हरियाणा पुलिस में क्वेश्चन जरूर पूछे जाएंगे। क्वेश्चन नंबर एक सौ इक्यावन है, हरियाणा में कहाँ के रहने वाले व्योम खन्ना को संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम टूंजा इको जनरेशन द्वारा भारतीय क्षेत्र का राजदूत नियुक्त किया है? तो व्योम खन्ना चंडीगढ़ से बिलोंग करते हैं। क्वेश्चन नंबर एक सौ बावन है, हाल ही में पर्यावरण यानी कि हरियाणा पर्यावरण और प्रदूषण कोड नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो धीरा खंडेलवाल ने लिखी है और इसका विमोचन भी मुख्यमंत्री ने किया था। क्वेश्चन नंबर एक सौ तिरपन है, हरियाणा राज्य के कितने खिलाड़ियों ने भारतीय समुद्री तटीय सीनियर कुश्ती चैंपियनशिप में हिस्सा लिया था? तो हरियाणा से सोलह खिलाड़ी थे। क्वेश्चन नंबर एक सौ चौवन है, हरियाणा राज्य में पोषण अभियान के तहत सूचकोर को किस जिले की ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया था? तो कैथल जिले की बनाया गया था और ये पोषण अभियान सितंबर माह में चलाया गया दोस्तों और इस सूचकोर कैथल जिले की ब्रांड एम्बेसडर बनी थी इस अभियान के तहत। क्वेश्चन नंबर एक सौ पचपन है, हरियाणा के किस जिले में स्मार्ट मीटर ऑपरेशन सेंटर की स्थापना की गई है? तो पंचकुला जिले में। क्वेश्चन नंबर एक सौ छप्पन है, हरियाणा के किस जिले की नेहा पिलालिया ने दुबई में आयोजित जूनियर बॉक्सिंग चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीता है? तो झज्जर से बिलोंग करती है नेहा पिलानिया। क्वेश्चन नंबर एक सौ सत्तावन है, हाल ही में लेखिका संजीव कुमारी द्वारा लिखी गई पुस्तक लोकपुंज का विमोचन किसने किया है? तो मनोहर लाल ने किया है। क्वेश्चन नंबर एक सौ अट्ठावन है, हरियाणा राज्य में हरेडा और आईओसी मिलकर कितने बायोगैस प्लांट स्थापित करेंगे? तो दो सौ स्थापित करेंगे। क्वेश्चन नंबर एक सौ उनसठ है, हरियाणा के कितने खिलाड़ी सीनियर विश्व कुश्ती चैंपियनशिप के लिए चुने गए हैं? तो उन्नीस खिलाड़ियों को चुना गया है। क्वेश्चन नंबर एक सौ साठ है, हरियाणा के किस जिले का रोहित गिल राफेल विमान उड़ाएगा? तो कैथल से बिलोंग करता है दोस्तों। और इस रोहित गिल ही की माता है वो सूचकोर जिसे कैथल जिले की पोषण अभियान के लिए ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। क्वेश्चन नंबर एक सौ इकसठ है, हरियाणा सरकार किस एक्सप्रेस वे के दोनों तरफ पांच नए शहर बनाएगी? तो के एम पी एक्सप्रेस की तरफ है, गुरुग्राम जैसे शहर विकसित किए जाएंगे। क्वेश्चन नंबर एक सौ बासठ है, हरियाणा साहित्य अकादमी में तीन पुस्तकों का विमोचन किसने किया था? तो डॉक्टर चंद्र त्रिखा ने किया था।
क्वेश्चन नंबर एक सौ तिरसठ है, चंडीगढ़ का अतिरिक्त प्रशासक किसे नियुक्त किया है दोस्तों? बनवारी लाल पुरोहित को। और ये बनवारी लाल पुरोहित पंजाब के राज्यपाल है और जो पंजाब का राज्यपाल होता है वही चंडीगढ़ का प्रशासक होता है। क्वेश्चन नंबर एक सौ चौंसठ है, हरियाणा के किस जिले के सुमित अंतिल ने टोक्यो पैरालंपिक में गोल्ड मेडल जीता है? तो सुमित अंतिल दोस्तों बिलोंग करते खेवड़ा गांव पड़ता है सोनीपत में और जैवलिन थ्रो में इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है और एफ चौंसठ वर्ग में और अड़सठ पॉइंट पिचपन मीटर भाला फेंक कर। और नीरज चोपड़ा ने दोस्तों सतासी पॉइंट अट्ठावन फेंक कर जीता था, ये भी आपको याद रखना पानीपत के खंडरा गांव से। क्वेश्चन नंबर एक सौ पैंसठ है, हरियाणा राज्य से मंत्री कमलेश ढांडा ने कहां पर आयोजित हुए महिला एवं बाल विकास विभाग के राष्ट्रीय सम्मेलन में भाग लिया था? तो गुजरात में आयोजित हुआ था दोस्तों ये। क्वेश्चन नंबर एक सौ छियासठ है, हरियाणा के खिलाड़ी योगेश कथुनिया ने टोक्यो पैरालंपिक में कौन सा मेडल जीता, पदक जीता है? तो रजत पदक जीता दोस्तों इन्होंने और बहादुरगढ़ के झज्जर से बिलोंग करते हैं और डिस्कस डिस्कस थ्रो में जीता है चौवालीस पॉइंट अड़तीस मीटर तक फेंक कर। क्वेश्चन नंबर एक सौ सड़सठ है, हरियाणा राज्य के राजभवन में Parker Waverly and Tall the of six jacks नामक पुस्तक का विमोचन किसने किया? तो बंडारू दत्तात्रेय ने किया दोस्तों। और इस पुस्तक का लेखक कौन है? तो प्रणव बाली है, प्रणव बाली द्वारा लिखी गई है। क्वेश्चन नंबर एक सौ अट्ठावन है, हरियाणा के किस जिले की कृति डुल ने दुबई में आयोजित जूनियर बॉक्सिंग चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीता है? तो ये दुबई में बिलोंग, ये कृति डुल बिलोंग करती है दोस्तों कैथल से और एक नेहा पिलानिया ने भी गोल्ड मेडल जीता था जो झज्जर से बिलोंग करती है। क्वेश्चन नंबर एक सौ उनहत्तर है, हरियाणा राज्य में कहाँ पर पोषण वाटिका बनाई जाएगी? तो स्कूल, पंचायत भवन, आंगनबाड़ी केंद्र सभी जगह बनाई जाएगी। क्वेश्चन नंबर एक सौ सत्तर है, हरियाणा के खिलाड़ी सियाराज अंदाना ने टोक्यो पैरालंपिक में कौन सा मेडल जीता है? दोस्तों उन्होंने दो मेडल जीते, सॉरी यहाँ पर कांस्य एक रजत पदक जीता है और एक जीता कांस्य पदक। कांस्य पदक जीता दस मीटर में, रजत पदक जीता पचास मीटर में और सियारा अंदाना एक पैरालंपिक में दो मेडल जीतने वाले भारत के दूसरे खिलाड़ी बने हैं। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना और साथ ही साथ अगर आपको पीडीएफ से हरियाणा पुलिस में सिलेक्शन लेना तो करंट अफेयर पढ़कर जाना और हमारी करंट अफेयर ही आती है दोस्तों, पीडीएफ आपको नीचे मिल जाएगी। जनवरी 2020 से आपको अक्टूबर तक की पढ़नी है अगर आपको सिलेक्शन लेना है तो। क्वेश्चन नंबर एक सौ इकहत्तर है, हरियाणा के किस जिले को पच्चीसवें अखिल भारतीय बाल आईसीटी महोत्सव में सर्वश्रेष्ठ कार्यक्रम का राष्ट्रीय पुरस्कार मिला है? तो दोस्तों किस जिले को मिला हरियाणा से? फरीदाबाद को मिला है। और फरीदाबाद में भी किसको मिला है? तो जिला शिक्षा अधिकारी रितु चौधरी को मिला है दोस्तों ये, और ये आपको याद रखना। और क्यों मिला है? तो यह पुरस्कार शिक्षा हरियाणा परियोजना के तहत बनाए गए डिजिटल गेम और एनिमेटेड वीडियो के लिए दिया गया है। और इस वर्ष यानी कि 2021 में जिला शिक्षा अधिकारी रितु चौधरी इस पुरस्कार को प्राप्त करने वाली एकमात्र डीओ है पूरे देश की।
क्वेश्चन नंबर एक सौ बहत्तर है, हरियाणा राज्य में ऑटो पिल का यानी कि ऑटो पिल सॉफ्टवेयर का उद्घाटन किसने किया है? तो मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने किया है एक सितंबर 2021 को चंडीगढ़ से। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना और हमारे करंट अफेयर से बाहर कोई नहीं आएगी दोस्तों, गारंटी देता हूँ। दोस्तों अब हम करेंगे अक्टूबर 2021 महीने की करंट अफेयर। इस महीने से भी आपको नेक्स्ट एग्जाम में 100% क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, तो प्लीज इसे भी रट के जाना। क्वेश्चन नंबर वन है, हरियाणा के किस जिले में स्थित गो अनुसंधान केंद्र ने प्रोम खाद तैयार किया है? तो किस जिले में स्थित है? तो पंचकुला जिले में स्थित गो अनुसंधान केंद्र ने प्रोम खाद को तैयार किया है। अब दोस्तों पढ़ लेते इसके बारे में। पंचकुला जिले के पिंजौर में स्थित गो अनुसंधान केंद्र ने पहले चरण में गाय के गोबर से निर्मित प्रोम खाद को तैयार किया है और उसके बाद डीएपी खाद पर भी शोध चल रहा है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर दो है, हरियाणा कृषि विश्वविद्यालय ने विश्व में पहली बार किस फसल की स्टेम रोट बीमारी की खोज की है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, स्टेम रोट बीमारी बाजरा फसल को लगती है। अब पढ़ लेते हैं। चौधरी चरण सिंह हरियाणा कृषि विश्वविद्यालय के वैज्ञानिकों ने अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर बाजरे की नई स्टेम रोट बीमारी की खोज की है और इसके कारक जीवाणु का नाम क्या है? तो क्लेबसिएला एरोजेंस है दोस्तों, इसको आपको याद रखना है। और पौधों में नई बीमारी को मान्यता देने वाली फाइटोपैथोलॉजिकल एपीएस यूएसए की संस्था के द्वारा इसे प्रकाशित किया गया है। और कृषि विश्वविद्यालय के वैज्ञानिक दुनिया में इस बीमारी की खोज करने वाले पहले वैज्ञानिक बन गए हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तीन है, हरियाणा सरकार ने वन ब्लॉक वन प्रोडक्ट को प्रोत्साहित करने के लिए किस पहल की शुरुआत की है? तो पद्मा की शुरुआत की है। क्वेश्चन नंबर चार है, हरियाणा के किस शहर ने अभिनव बिंद्रा को स्वच्छता सर्वेक्षण 2022 का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? तो अभिनव बिंद्रा को चंडीगढ़ का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर पाँच है, हरियाणा राज्य से किस महिला को भारतीय रेड क्रॉस सोसाइटी की नेशनल मैनेजिंग कमेटी का सदस्य चुना गया है? तो हरियाणा से दोस्तों सुषमा गुप्ता है। अब पढ़ लेते इसके बारे में। हरियाणा राज्य रेड क्रॉस सोसाइटी की उपाध्यक्ष सुषमा गुप्ता को भारतीय रेड क्रॉस सोसाइटी की नेशनल मैनेजिंग कमेटी का सदस्य चुना गया है। पूरे देश में बारह सदस्यों को चुना जाता है। उत्तर जोन में सबसे अधिक वोट लेकर सुषमा गुप्ता ने नेशनल स्तर पर हरियाणा का प्रतिनिधित्व किया था। यह लगातार तीसरी बार है जब हरियाणा ने राष्ट्रीय स्तर पर इस कमेटी के चुनाव में दमदार जीत हासिल की है। और फरीदाबाद की रहने वाली सुषमा गुप्ता राज्यपाल बंडारू दत्तात्रेय का प्रतिनिधि के रूप में चुनाव में शामिल हुई थी। नेशनल मैनेजिंग कमेटी पूरे देश में रेड क्रॉस से संबंधित कार्यों का संचालन करती है और इसका मुखिया होता है दोस्तों राष्ट्रपति। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर छः है, हरियाणा के किस जिले में एयरपोर्ट पर पायलट ट्रेनिंग सेंटर खोला जाएगा? तो हिसार एयरपोर्ट पर खोला जाएगा दोस्तों। और इस एयरपोर्ट का नाम क्या रखा गया है? तो महाराजा अग्रसेन एयरपोर्ट रखा गया है।
नेक्स्ट है और पढ़ लेते इसके बारे में एक पॉइंट है, हिसार में उत्तर भारत का सबसे बड़ा एयरपोर्ट रनवे भी बनाया जाएगा। क्वेश्चन नंबर सात है, हरियाणा राज्य में सरकारी योजनाओं व सेवाओं का लाभ लेने के लिए परिवार पहचान पत्र कब से अनिवार्य हो जाएगा? तो एक नवंबर 2021 से ये अनिवार्य हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आठ है, हरियाणा राज्य में अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव 2021 का आयोजन कब से कब तक किया जाएगा? तो 2 दिसंबर से लेकर 19 दिसंबर तक किया जाएगा। क्वेश्चन नंबर नौ है, हरियाणा के कितने शहरों के लिए कॉमन पुलिस कंट्रोल सेंटर बनाया जाएगा? तो हरियाणा के तीन शहरों के लिए कॉमन पुलिस कंट्रोल सेंटर बनाया जाएगा। कौन कौन से हैं वे? ट्राई सिटी चंडीगढ़, मोहाली व पंचकुला के लिए अपराध पर अंकुश लगाने के लिए कॉमन पुलिस कंट्रोल सेंटर बनाया जाएगा, जिससे आपराधिक घटनाओं की जानकारी तुरंत तीनों शहरों को मिल जाए। क्वेश्चन नंबर दस है, हाल ही में हरियाणा की किस महिला को world book of record London से नवाजा गया है? तो डॉक्टर गीतू धवन को। अब पढ़ लेते इसके बारे में। हाल ही में भारत रत्न अवार्डी पर आधारित प्रथम अंतर्राष्ट्रीय काव्य संकलन भारत रत्न काव्यमाला पुस्तक को world book of record London से नवाजा गया है, जिसमें देश विदेश के 48 शोधकर्ताओं का नाम इसमें रिकॉर्ड किया गया है और इसी के तहत हिसार की डॉक्टर गीतू का भी नाम शामिल है। और डॉक्टर गीतू को भारत रत्न प्राप्त करने वाली पहली महिला गायिका एम एस सुब्बुलक्ष्मी के व्यक्तित्व और कृतित्व पर शोध करते हुए उनके जीवन पर काव्य प्रबंध लिखा था, जिसे world book of record London में प्रकाशित किया गया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, हरियाणा सरकार ग्राम दर्शन पोर्टल की तर्ज पर शहरी क्षेत्र को विकास के लिए कौन सा पोर्टल लॉन्च करेगी? तो नगर दर्शन पोर्टल को लॉन्च किया जाएगा। क्वेश्चन नंबर बारह है, हरियाणा की खिलाड़ी मनु भाकर ने I S S F junior विश्व चैंपियनशिप में कुल कितने पदक जीते हैं? दोस्तों ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं, तो इसमें पांच पदक जीते हैं और ये चैंपियनशिप पेरू के लीमा में आयोजित हुई थी। इन पांच पदकों में से चार गोल्ड मेडल है जबकि एक ब्रॉन्ज मेडल है। मनु भाकर ने महिलाओं की 10 मीटर एयर पिस्टल में पहला स्वर्ण पदक जीता था, दूसरा गोल्ड मेडल जीता था सरबजोत के साथ मिलकर मिश्रित में, तीसरा जीता था दोस्तों रिदम और शिखा के साथ 10 मीटर मिश्रित में, और चौथा जीता था मिश्रित में मनु भाकर, रिदम सांगवान और नाव्या कपूर के साथ 25 मीटर पिस्टल स्पर्धा में, और एक कांस्य पदक भी जीता था। क्वेश्चन नंबर तेरह है, हरियाणा के किस शिक्षक को राजकीय शिक्षक रत्न सम्मान मिला है? तो बोधराज सिंह को मिला है। पढ़ लेते हैं, विधि एवं न्याय मंत्रालय भारत सरकार और पहला कदम फाउंडेशन के संयुक्त तत्वावधान में जींद के मोतीलाल नेहरू स्कूल में राज्य स्तरीय शिक्षक रत्न सम्मान समारोह को आयोजित करवाया गया था, जिसमें पानीपत के अध्यापक बोधराज को ये राज्य स्तरीय शिक्षक रत्न सम्मान दिया गया है।
क्वेश्चन नंबर चौदह है, हरियाणा राज्य में विद्यार्थियों द्वारा प्रथम चरण में कितने ब्लॉकों में मिट्टी के सैंपल लिए जाएंगे? तो उनतालीस ब्लॉकों में। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, हरियाणा साहित्य अकादमी ने वर्ष 2020 के निबंध वर्ग के लिए किसको पहला पुरस्कार दिया है? तो पढ़ लेते हैं। पहला पुरस्कार मिला पंकज शर्मा को। अब सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट जान लेते हैं। हरियाणा साहित्य अकादमी ने वर्ष 2020 के निबंध वर्ग के लिए अंबाला शहर के पंकज शर्मा के व्यंग संग्रह मुफ्त बालों के मुफ्त लाल को और जबकि जीवनी वर्ग में चरखी दादरी के डॉक्टर अशोक कुमार की पुस्तक हरियाणा शिखर महिलाओं को पुरस्कार के लिए चुना है। और दोस्तों बात करें अगर यात्रा वृत्तांत में, तो यात्रा वृत्तांत में हिसार के बलजीत सिंह की कृति काले पानी का सफ़ेद सच और बाल साहित्य वर्ग में भिवानी के महेंद्र सिंह सागर की कृति बाल उड़ान को चयनित किया गया है। क्वेश्चन नंबर सोलह है, पांचवा हरियाणा अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव का आयोजन कब से कब तक किया जाएगा? तो एक दिसंबर से लेकर पंद्रह दिसंबर तक दोस्तों पंचकूला व चंडीगढ़ में इसका आयोजन किया जाएगा। और यह महोत्सव दुनिया का सबसे लंबा फिल्म महोत्सव है, जिसमें 18 भाषाओं में डेढ़ सौ से अधिक फिल्मों का प्रदर्शन किया जाता है। नेक्स्ट है, और अब की बार इसका थीम रखा गया दोस्तों आज़ादी का अमृत महोत्सव। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, हरियाणा राज्य के किस सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र को कायाकल्प अवार्ड 2021-22 के लिए चुना गया है? तो लाहौर के सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र को। क्वेश्चन नंबर अठारह है, हरियाणा के किस खिलाड़ी ने राष्ट्रीय ओपन मीटर चैंपियनशिप में पहला स्थान प्राप्त किया है? तो आयुष डबास ने। हरियाणा के आयुष डबास ने तीसरी राष्ट्रीय ओपन 400 मीटर की चैंपियनशिप में पहला स्थान प्राप्त किया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, हरियाणा के पंचकुला जिले में किस नदी के किनारे 100 एकड़ में ऑक्सीवन बनाया जाएगा? तो घग्गर नदी के किनारे बनाया जाएगा। और दोस्तों पंचकुला में हरियाणा का दूसरा ऑक्सीवन बनाया जाएगा, पहला बनाया जाएगा करनाल जिले में। क्वेश्चन नंबर बीस है, हाल ही में आईसीसी द्वारा जारी की गई टी ट्वेंटी महिला रैंकिंग में शेफाली वर्मा कौन से स्थान पर रही है? तो शेफाली वर्मा दोस्तों दूसरे स्थान पर आ चुकी है, क्योंकि ये लंबे समय से पहले स्थान पर थी, लेकिन अब सितंबर की रैंकिंग में दूसरे स्थान पर आ चुकी है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, हरियाणा सरकार ने महिला थानों के स्टेशनरी के लिए कितना बजट तय किया है? तो तीस हज़ार रुपये दोस्तों। अब पढ़ लेते हैं, महिला थानों के लिए तीस हज़ार रुपये, जबकि शहर में जो थाने हैं उनके लिए पचास हज़ार रुपये प्रति महीना, गांव के थानों के लिए पच्चीस हज़ार और ट्रैफिक थानों के लिए भी पच्चीस हज़ार। और ये दोस्तों है क्या, इनकी जो भी हम जब रिपोर्ट लिखाने जाते हैं पर कागज़ कार्रवाई होती है, पेन पेंसिल नोटबुक जो भी इत्यादि होती है, वो सभी स्टेशनरी में आती है, उनके लिए ये बजट होता है। क्वेश्चन नंबर बाईस है, हरियाणा के किस जिले में फ्लाइंग ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट शुरू किया जाएगा? तो महेंद्रगढ़ में शुरू किया जाएगा दोस्तों। और दुष्यंत चौटाला ने इसकी घोषणा की है। दो महीने के अंदर महेंद्रगढ़ जिले के बाछौद में फ्लाइंग ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट शुरू किया जाएगा।
क्वेश्चन नंबर तेईस है, हरियाणा की किस महिला को best women employee of the year award मिला है? तो ज्योति पसरीजा को मिला है। अब पढ़ लेते इसके बारे में। डाक विभाग की विभिन्न योजनाओं को लोगों तक पहुंचाने के लिए अहम भूमिका निभाने वाली हांसी सिटी की उप डाकपाल ज्योति पसरीजा को best women employee of the year और साथ ही साथ डाक सेवा अवार्ड भी मिला है। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, हरियाणा की बेटी रिदम सांगवान ने I S S F junior विश्व चैंपियनशिप में कितने गोल्ड मेडल जीते हैं? तो चार गोल्ड मेडल जीते दोस्तों। ये पेरू के लीमा में आयोजित हुई थी। और पढ़ लेते इसके बारे में। रिदम ने 25 मीटर की स्टैंडर्ड पिस्टल है और 25 मीटर के रैपिड पिस्टल में दो, जबकि 10 मीटर में और 25 मीटर सपोर्ट पिस्टल में गोल्ड मेडल जीता है। और एयर पिस्टल कैटेगरी में 600 में से पाँच सौ सतहत्तर अंक लेकर रिदम सांगवान सबसे ज़्यादा अंक लेने वाली पहली भारतीय महिला खिलाड़ी बन गई है। इसी प्रकार से स्टैंडर्ड पिस्टल में भी 600 में से पाँच सौ तिहत्तर अंक लेने वाली पहली महिला खिलाड़ी बनी है। क्वेश्चन नंबर 25 है, हरियाणा राज्य में कितने state institute of advance studies in teacher education शुरू किए जाएंगे? दो शुरू किए जाएंगे। मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने इसकी घोषणा की है दोस्तों। और कहां पर शुरू किए जाएंगे? गुरुग्राम और कुरुक्षेत्र में। क्वेश्चन नंबर 26 है, हरियाणा के किस जिले में देश का सबसे बड़ा हेली हब बनाया जाएगा? तो गुरुग्राम में बनाया जाएगा। गुरुग्राम में मुंबई के जुहू की तर्ज पर देश का सबसे बड़ा हेली हब बनाया जाएगा। जैसे हेलीकॉप्टर न सिर्फ उड़ान भर सकेंगे बल्कि इनमें हेलीकॉप्टर पार्किंग से लेकर मरम्मत व ईंधन भराने की सुविधा भी होगी। और केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्रालय ने इसकी मंजूरी दे दी है। क्वेश्चन नंबर सताईस है, हरियाणा के किस खिलाड़ी को ओयो कंपनी ने स्वतंत्र निदेशक नियुक्त किया? तो दीपा मलिक को। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, हरियाणा के किस जिले की यशोदा चौहान ने मिस हरियाणा का खिताब जीता है? तो यशोदा चौहान दोस्तों रेवाड़ी से बिलोंग करती है। रेवाड़ी जिले की यशोदा चौहान ने लखनऊ में आयोजित mister and miss super model international प्रतियोगिता में मिस हरियाणा का खिताब जीता है। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, हरियाणा राज्य में निजी नौकरियों में पचहत्तर प्रतिशत आरक्षण कब से लागू हो चुका है? ये क्वेश्चन आ सकता है नेक्स्ट एग्जाम में। तो पंद्रह अक्टूबर 2021 को दोस्तों ये दशहरे से लागू हो चुका है। और ये दोस्तों अब ये दोस्तों पचहत्तर प्रतिशत आरक्षण पहले पचास हज़ार रुपये की नौकरी तक था, लेकिन अभी तीस हज़ार रुपये की नौकरी तक ही लागू हो गए। आपको बात नोट कर लेनी साथ ही साथ। क्वेश्चन नंबर तीस है, हरियाणा के किस जिले के प्रदीप मलिक को world book of record London ने प्रमाण पत्र से सम्मानित किया है? तो प्रदीप मलिक दोस्तों पानीपत से बिलोंग करते हैं और पानीपत के बुआना लाखू गांव से और कला के अध्यापक हैं। क्वेश्चन नंबर इकतीस है, हरियाणा विधानसभा को ई विधानसभा में बदलने के लिए केंद्र सरकार ने कितने करोड़ रुपए देने की राशि जारी की है? तो 12 करोड़ रुपए दोस्तों केंद्र सरकार दे चुकी है। कुल 20 करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे और 8 करोड़ रुपए हरियाणा राज्य देगा।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, हरियाणा के किस विश्वविद्यालय में यूएसए की संस्था के द्वारा क्रिटिकल केयर ट्रेनिंग कार्यक्रम किया जाएगा? तो पंडित भगवत दयाल शर्मा विज्ञान विश्वविद्यालय में किया जाएगा दोस्तों, और अमेरिका या यूएसए की संस्था के द्वारा, ताकि यहाँ पर चिकित्सकों या फिर जो भी डॉक्टर होते हैं उन्हें क्रिटिकल केयर ट्रेनिंग दिलवाई जा सके। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, हरियाणा के किस व्यक्ति को अवगत अवार्ड 2021 से सम्मानित किया गया है? तो डॉक्टर कंवल किशोर को। जान लेते हैं इनके बारे में। उज्जैन की कालिदास संस्कृत अकादमी के सम्मान समारोह में रोहतक के निवासी डॉक्टर कंवल किशोर को अवगत अवार्ड से सम्मानित किया है और यह अवार्ड इन्हें मध्य प्रदेश के उच्च शिक्षा मंत्री डॉक्टर मोहन यादव और पूर्व शिक्षा मंत्री और विधायक पारस चंद्र के द्वारा दिया गया है। क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, हरियाणा के किस शहर में हाल ही में integrated command and control centre की स्थापना की गई है? तो फरीदाबाद में, और फरीदाबाद से पहले गुरुग्राम और करनाल में इस सेंटर की स्थापना की जा चुकी है। क्वेश्चन नंबर पैंतीस है, हरियाणा के किस शहर में शहीद मेजर अनुज राजपूत के नाम पर एक चौक का नाम रखा जाएगा? तो पंचकुला के चौक का। जान लेते हैं, पंचकुला शहर के शहीद मेजर अनुज राजपूत आर्मी एविएशन में पायलट थे। इक्कीस सितंबर को जम्मू कश्मीर के उधमपुर जिले में हेलीकॉप्टर दुर्घटना में शहीद हो गए और इनकी याद में एक चौक का नाम रखा जाएगा पंचकुला में। क्वेश्चन नंबर छत्तीस है, हरियाणा के किस जिले के सतबीर सिंह तेहरान का नाम great Indian book of record में दर्ज हुआ है? तो भिवानी से बिलोंग करते सतबीर सिंह देहरान दोस्तों। और इनका नाम क्यों इसमें ऐड किया गया है? तो खेल, शिक्षा व अन्य क्षेत्रों में इन्होंने बच्चों को निःशुल्क और आत्मविश्वास बढ़ाया है फ्री में। क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, हरियाणा की किस अध्यापिका को शिक्षा पद्म सम्मान 2021 से सम्मानित किया गया है? तो डिम्पल अरोड़ा को सम्मानित किया गया दोस्तों, और ये जींद के दरौली खेड़ा में प्रिंसिपल है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, हरियाणा राज्य के जेसी बोस विश्वविद्यालय के वैज्ञानिकों ने और औद्योगिक अनुसंधान के लिए किस कंपनी के साथ समझौता किया है? तो इंडियन ऑयल कंपनी के साथ में। क्वेश्चन नंबर उनतालीस है, हरियाणा एनआईसी को राष्ट्रीय स्तर पर परियोजनाओं के लिए कितने पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो दो पुरस्कार से सम्मानित किया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। हरियाणा में आईसीटी के प्रसार में एनआईसी हरियाणा द्वारा निभाई गई महत्वपूर्ण भूमिका के लिए राष्ट्रीय स्तर पर एनआईसी हरियाणा को दो स्वर्ण पुरस्कार दिए गए हैं। और एनआईसी की महानिदेशक नीता वर्मा ने वर्चुअल मोड से पुरस्कार प्रदान किए हैं। और किसको मिले हैं? तो श्री प्रदीप कुमार कौशल ने को एनआईसी हरियाणा के एस थ्री डब्ल्यू एक सेवा के रूप में सुरक्षित, स्केलेबल और सुगम्य वेबसाइट के सर्वश्रेष्ठ कार्यान्वयन के लिए स्वर्ण पुरस्कार मिला है। जबकि दूसरा श्री आलोक श्रीवास्तव को एनआईसी हरियाणा ने सरल प्लेटफॉर्म पर आधारित नागरिक सेवाओं को ऑन बोर्ड करने के लिए दूसरा स्वर्ण पर स्वर्ण पुरस्कार प्रदान किया है।
क्वेश्चन नंबर चालीस है, हीरो मोटर्स ने राइड फॉर रियल हीरोज नामक अभियान चलाया है, इसका हरियाणा के किस जिले में प्लांट स्थापित है? तो रेवाड़ी में दोस्तों। और ये कोरोना के लोगों के लिए चलाया गया था जो कोरोना के प्रति काम करते थे। क्वेश्चन नंबर इकतालीस है, हरियाणा राज्य के किस जिले में सरकार द्वारा राज्य स्तरीय रन फॉर यूनिटी का आयोजन किया जाएगा? तो गुरुग्राम में किया जाएगा दोस्तों इकतीस अक्टूबर को सरदार वल्लभ भाई पटेल की जयंती पर। क्वेश्चन नंबर बयालीस है, हरियाणा राज्य में अब रोडवेज बसों की लंबाई कितनी होगी? तो बारह मीटर होगी दोस्तों, पहले ग्यारह थी और अब सीटों की संख्या भी बावन से बढ़कर छप्पन हो गई है और सभी नई बसें तकनीक बी एस सिक्स से लैस होगी। क्वेश्चन नंबर तिरतालीस है, हरियाणा राज्य के कितने गांवों को स्वच्छ सर्वेक्षण ग्रामीण 2021 में शामिल किया गया? तो 513 गांवों को। पढ़ लेते हैं, डिप्टी सीएम ने कहा कि स्वच्छ सर्वेक्षण ग्रामीण 2021 में पूरे देश के छह सौ अठानवे जिलों के करीब साढ़े सत्रह हजार गांवों को शामिल किया है, जिनमें हरियाणा के 513 गांव शामिल है दोस्तों। अगर 513 ऑप्शन न मिले तो 521 भी कर सकते हैं। और हरियाणा राज्य में स्वच्छ सर्वेक्षण ग्रामीण अभियान 2021 की शुरुआत दुष्यंत चौटाला ने उनतीस सितंबर को की थी। क्वेश्चन नंबर चौवालीस है, हरियाणा के किस जिले की सविता मलिक ने माउंट फ्रेंडशिप चोटी पर तिरंगा फहराया? तो सविता मलिक रोहतक से बिलोंग करती है। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस है, हरियाणा के किस जिले में राज्य का पहला टूरिस्ट फैसिलिटी सेंटर बनाया जाएगा दोस्तों? ये पहला बनाया जाएगा पंचकूला जिले में। मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने पंचकूला में पहला राज्य के टूरिस्ट फैसिलिटी सेंटर का उद्घाटन किया है और पंचकूला के टिक्करताल को उनतीस सितंबर 2021 को टूरिस्ट क्षेत्र भी घोषित किया जा चुका है। क्वेश्चन नंबर चालीस है, हरियाणा के किस स्थान पर हड़प्पा कालीन हरे रंग की चूड़ियों के अवशेष मिले हैं? तो तिगड़ाना गांव पड़ता है दोस्तों भिवानी जिले में। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सैंतालीस है, हरियाणा के किस जिले में राष्ट्रीय आयुर्वेद संस्थान बनाया जाएगा? तो पंचकूला में। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस है, हाल ही में देश के दस शहरों में जल सर्वेक्षण किया गया, इनमें से हरियाणा के किस शहर को चुना गया था? तो रोहतक को चुना गया था दोस्तों। और ये दस शहरों के नाम ये है पटियाला, भुवनेश्वर, चूरू, आगरा, रोहतक, बदलापुर, कोची, सूरत, मदुरई, तुमकुर। क्वेश्चन नंबर उनचास है, हरियाणा साहित्य अकादमी द्वारा वर्ष 2020 के लिए किस कहानी को प्रथम स्थान दिया गया दोस्तों? तो गिल्ले पन्ने कहानी को प्रथम पुरस्कार मिला है। जान लेते हैं, हरियाणा साहित्य अकादमी ने वर्ष 2020 के लिए हिंदी व हरियाणवी भाषा के श्रेष्ठ कृति पुरस्कारों की घोषणा की है और इसी के तहत कहानी प्रतियोगिता में सिरसा के सुरेश बर्नवाल की कहानी गिल्ले पन्ने को प्रथम स्थान, जबकि फरीदाबाद की भावना सक्सेना की कहानी नौबत को द्वितीय और भिवानी की विनय विनीता मलिक की कहानी एडजस्ट कर लूंगी को तृतीय पुरस्कार मिला है।
क्वेश्चन नंबर पचास है, हरियाणा सरकार राज्य के कितने स्कूलों में फर्स्ट एड बॉक्स सुविधा स्थापित करेगी? तो चौदह हज़ार तीन सौ छियासी स्कूलों में और तीन करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। क्वेश्चन नंबर इक्यावन है, हरियाणा के किस जिले में इलेक्ट्रिक मैन्युफैक्चरिंग क्लस्टर स्थापित किया जाएगा? तो गुरुग्राम में स्थापित किया जाएगा दोस्तों। I am T यानी कि गुरुग्राम के सोहना में पाँच सौ एकड़ में स्थापित किया जाएगा और केंद्र सरकार इस पर तीन सौ इकतीस करोड़ रुपए खर्च करेगी, जबकि इस पूरी परियोजना पर छः सौ बासठ करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे ताकि ज़्यादा से ज़्यादा इलेक्ट्रिक उपकरणों को बढ़ावा मिल सके। क्वेश्चन नंबर बावन है, हरियाणा के किस शहर की हरनाज संधू लेवा मिस दीवा यूनिवर्स दो हज़ार इक्कीस बनी है दोस्तों? ये हरनाज संधू चंडीगढ़ से बिलोंग करती है और ये लेवा मिस दीवा यूनिवर्स दो हज़ार इक्कीस बनी है। अब हरनाज संधू दिसंबर में इजराइल में होने वाली वैश्विक प्रतियोगिता में मिस यूनिवर्स दो हज़ार इक्कीस में भारत का प्रतिनिधित्व करेगी। क्वेश्चन नंबर तिरपन है, हरियाणा के किस जिले के पीयूष सैनी ने नेपाल में आयोजित अंतर्राष्ट्रीय कबड्डी प्रतियोगिता में गोल्ड मेडल जीता है? तो झज्जर से बिलोंग करते पीयूष सैनी। क्वेश्चन नंबर चौवन है, हरियाणा के किस जिले के मेडिकल कॉलेज में राज्य में पहली बार हेली एम्बुलेंस की सेवा शुरू की जाएगी? तो करनाल जिले के कल्पना चावला मेडिकल कॉलेज में पहली बार हेली एम्बुलेंस की सेवा शुरू की जाएगी और इस पर तीन सौ छब्बीस करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। हरियाणा पुलिस हाउसिंग कॉरपोरेशन इसकी देखरेख करेगा। क्वेश्चन नंबर पचपन है, हरियाणा साहित्य अकादमी ने हरियाणवी भाषा में किस काव्य संग्रह को सर्वश्रेष्ठ कृति पुरस्कार के लिए चुना है? तो जान लेते हैं, यादों का झरोखा और लोक कला सिरमौर निहालचंद शिवचरण को। अब पढ़ लेते हैं दोस्तों। हरियाणवी भाषा वर्ग में झज्जर के डॉक्टर जय भगवान शर्मा के काव्य संग्रह यादों का झरोखा तथा सोनीपत के रामवीर सिंह की लोक कला सिरमौर निहालचंद शिवचरण को सर्वश्रेष्ठ कृति पुरस्कार के लिए चुना गया है। क्वेश्चन नंबर छप्पन है, हरियाणा राज्य के पचहत्तर विद्यार्थियों द्वारा हिमाचल प्रदेश की माउंट यूनम चोटी पर कितने मीटर का तिरंगा फहराया जाएगा? तो पचहत्तर मीटर का तिरंगा फहराया जा चुका है दोस्तों ये, और ये छः हज़ार एक सौ ग्यारह मीटर ऊंचाई वाली चोटी है। क्वेश्चन नंबर सत्तावन है, हरियाणा के किस विश्वविद्यालय के कुलपति डॉक्टर बलदेव कुमार को भारत सरकार ने आयुष मंत्रालय द्वारा भारतीय चिकित्सा पद्धति के सलाहकार परिषद का सदस्य नियुक्त किया है? तो श्री कृष्णा आयुष विश्वविद्यालय के कुलपति जो कुरुक्षेत्र में है। क्वेश्चन नंबर अट्ठावन है, हरियाणा स्वास्थ्य विभाग की जारी रिपोर्ट के अनुसार सितंबर 2021 तक किस जिले का लिंगानुपात सबसे ज़्यादा? तो रोहतक का सबसे ज़्यादा दोस्तों नौ सौ पचपन है, जबकि सबसे कम है आठ सौ अस्सी सोनीपत का, और पूरे हरियाणा का नौ सौ छः है। क्वेश्चन नंबर उनसठ है, हरियाणा के किस जिले में इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ आयुर्वेदा स्थापित किया जाएगा? तो स्थापित किया जाएगा पंचकूला जिले में। क्वेश्चन नंबर साठ है, हरियाणा राज्य में स्वस्थ हरियाणा मोबाइल ऐप को किसने लॉन्च किया है? तो अनिल विज ने लॉन्च किया है दोस्तों, ताकि अब लोगों को सरकारी अस्पतालों में चक्कर ना काटने पड़े, वह घर बैठे ही पंजीकरण करवा सकते हैं। और 19 अक्टूबर को इस ऐप को लॉन्च किया गया है।
और किसने इसको किसने तैयार किया था? तो state health system resource centre Haryana द्वारा इसे तैयार किया गया है। क्वेश्चन नंबर इकसठ है, हरियाणा की किस यूनिवर्सिटी का रेड क्रॉस अवार्ड के लिए चयन हुआ है? तो एच यू हरियाणा केंद्रीय विश्वविद्यालय का और डॉक्टर दिनेश चहल को यह अवार्ड दिया जाएगा। क्वेश्चन नंबर बासठ है, हरियाणा के गुरुग्राम जिले ने स्वच्छता सर्वेक्षण 2022 के लिए अपना ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया है? तो तीनों को नियुक्त किया गया दोस्तों, डॉक्टर गीतांजलि अरोड़ा, प्रिया राव और मनु देवान। एम डी के डी सुना होगा आपने, ये वही वाला एम डी है। क्वेश्चन नंबर तिरसठ है, हरियाणा के किस जिले में देश में पहली बार वैज्ञानिक दृष्टि से महायज्ञ के प्रभाव पर शोध किया जाएगा? तो कुरुक्षेत्र में हुआ था दोस्तों ये महायज्ञ। और इसमें भारत के अलावा जर्मन, जापान, दक्षिण कोरिया, स्विट्जरलैंड समेत सात देशों के डेढ़ से वैज्ञानिक शामिल थे। क्वेश्चन नंबर चौंसठ है, पैंतीसवें अंतर्राष्ट्रीय सूरजकुंड क्राफ्ट मेले में किस राज्य को थीम स्टेट बनाया गया है? तो जम्मू कश्मीर को बनाया गया है। चार से लेकर बीस फरवरी तक यह आयोजित होगा 2022 में। सहयोगी देश होगा ब्रिटेन, सहयोगी राज्य होगा जम्मू कश्मीर और ये पैंतीस में आयोजित होगा। क्वेश्चन नंबर पैंसठ है, हरियाणा गौ सेवा आयोग ने राज्य में देसी गायों की नस्ल को बढ़ावा देने और दूध उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए किस राज्य की यूनिवर्सिटी के साथ समझौता किया है? तो पंजाब राज्य की यूनिवर्सिटी दोस्तों पंजाब के लुधियाना में स्थित है Guru Angad Dev veterinary and animal science university के साथ में। क्वेश्चन नंबर छियासठ है, हरियाणा के किस जिले में राष्ट्रीय महिला मुक्केबाज चैंपियनशिप का आयोजन करवाया गया है? तो इसका आयोजन करवाया गया दोस्तों हिसार में इक्कीस से लेकर सत्ताईस अक्टूबर तक। क्वेश्चन नंबर सड़सठ है, हरियाणा के किस व्यक्ति को ज्योतिष अवार्ड यानी कि ज्योतिष ऊर्जा अवार्ड मिला है? तो प्रद्युमन सूरी को। क्वेश्चन नंबर अड़सठ है, हरियाणा के किस जिले के शाहबाज अहमद का भारतीय आईपीएल ट्वेंटी टीम में नेट बॉलर के रूप में चयन हुआ था? तो मेवात से बिलोंग करते थे दोस्तों और इसे अब बाहर भी कर दिया टीम से। क्वेश्चन नंबर उनहत्तर है, हरियाणा के किस जिले में राजकीय होम्योपैथिक कॉलेज व अस्पताल बनाया जा रहा है? तो अम्बाला में बनाया जा रहा है और हिसार में भी बनाया जा रहा है दोस्तों ये होम्योपैथिक कॉलेज। क्वेश्चन नंबर सत्तर है, हरियाणा सांझी उत्सव में किसने प्रथम स्थान प्राप्त किया है? तो निर्मला देवी ने। और इस सांझी उत्सव का कार्यक्रम दोस्तों हरियाणा कला एवं सांस्कृतिक विभाग और विरासत हेरिटेज विलेज कुरुक्षेत्र द्वारा किया गया था। ये सात से लेकर पंद्रह अक्टूबर तक और कुरुक्षेत्र में किया गया था। इसमें पहला स्थान प्राप्त किया कुरुक्षेत्र की निर्मला देवी ने, दूसरा स्थान प्राप्त किया कैथल की चंदो देवी ने, तीसरा स्थान प्राप्त किया करनाल की सिमरन ने और चौथा स्थान प्राप्त किया दोस्तों कुरुक्षेत्र की रमनदीप ने। और बल्लभगढ़ की रहने वाली सूरज देवी की सांझी ने विशेष पुरस्कार हासिल किया है। और ये होता क्या है, इनकी मिट्टी और गोबर से एक सांझी या कुछ दीवार या मकान बनाए जाते हैं, उस कला को सांझी कहते हैं।
और इसी योजना के तहत पहले स्थान पर इक्यावन हज़ार, दूसरे पर इकतीस हज़ार, तीसरे पर इक्कीस हज़ार रुपये दिए जाते हैं और विशेष पुरस्कार प्राप्त करने वाले को इक्यावन सौ रुपये। क्वेश्चन नंबर इकहत्तर है, हरियाणा राज्य के आबकारी व कराधान विभाग का कार्यालय किस जिले में बनाया गया है? तो गुरुग्राम में दोस्तों। और इसका उद्घाटन किया था दुष्यंत चौटाला ने और इस कार्यालय का नाम रखा गया है संसाधन भवन। क्वेश्चन नंबर बहत्तर है, हरियाणा के खिलाड़ी आदर्श सिंह ने I S S F junior विश्व चैंपियनशिप में कुल कितने पदक जीते हैं? तो दो पदक जीते हैं दोस्तों ये, और फरीदाबाद से बिलोंग करते हैं। और कहाँ पर जीते हैं? तो मेंस इवेंट में स्वर्ण पदक जीता है, जबकि 25 मीटर रैपिड फायर पिस्टल में रजत पदक जीता है। क्वेश्चन नंबर तिहत्तर है और जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, हरियाणा से संबंध रखने वाले किस व्यक्ति को विश्व इस्पात संघ का अध्यक्ष बनाया गया है? तो इसका अध्यक्ष बनाया गया दोस्तों सज्जन जिंदल को। विश्व इस्पात संघ ने स्टील लिमिटेड के अध्यक्ष और प्रबंधक निदेशक सज्जन जिंदल को वर्ष दो हज़ार इक्कीस बाईस के लिए अपना अध्यक्ष नियुक्त किया है। और सज्जन जिंदल विश्व इस्पात संघ के अध्यक्ष के रूप में कार्य करने वाले पहले भारतीय होंगे और ये जिंदल साहब सावित्री जिंदल के बेटे हैं। क्वेश्चन नंबर चौहत्तर है, हरियाणा सरकार ने राज्य का नया सीनियर एडिशनल एडवोकेट जनरल किसे नियुक्त किया है? तो परविंदर सिंह चौहान को करनाल से बिलोंग करते हैं। क्वेश्चन नंबर पचहत्तर है, हरियाणा राज्य के युवाओं को निजी क्षेत्र में कितने रुपए तक की नौकरी में पचहत्तर प्रतिशत आरक्षण मिलेगा दोस्तों? अब ये पचास हज़ार से घटाकर तीस हज़ार कर दिया है और पंद्रह अक्टूबर से ये आरक्षण लागू हो चुका है। क्वेश्चन नंबर छिहत्तर है, हरियाणा राज्य के किस गांव के जंगल को विलुप्त प्रजातियों के लिए विकसित किया जाएगा? तो स्योसर गांव को। पिहोवा के स्योसर गांव के जंगल को wild life and world sanctuary के रूप में विकसित किया जाएगा, ताकि यहाँ पर ग्यारह हजार एकड़ भूमि पर जंगल जो फैला है उसे विलुप्त प्रजातियों के बसेरे के रूप में विकसित किया जा सके। क्वेश्चन नंबर सतहत्तर है, हरियाणा के किस जिले में राजकीय स्तरीय सांस्कृतिक उत्सव का आयोजन किया गया है? तो करनाल में इक्कीस से लेकर तेईस अक्टूबर तक हरियाणा शिक्षा विभाग के द्वारा। क्वेश्चन नंबर अठहत्तर है, हाल ही में हरियाणा पुलिस द्वारा कमांडेंट जनरल होमगार्ड व सिविल डिफेंस का जिम्मा किसे सौंपा है? तो देशराज सिंह को। क्वेश्चन नंबर उनासी है दोस्तों, हरियाणा का कौन सा विश्वविद्यालय ई ट्रैक्टर को तैयार करने वाला देश का पहला विश्वविद्यालय बन गया है? तो एच ए यू उनके हरियाणा कृषि विश्वविद्यालय ई ट्रैक्टर को तैयार करने वाला देश का पहला विश्वविद्यालय बन गया है दोस्तों। और ई ट्रैक्टर जो तैयार किया है यह सोलह पॉइंट दो किलो किलोवाट बैटरी से चलता है और यह तेईस पॉइंट सत्रह किलोमीटर घंटे की रफ्तार से दौड़ सकता है और एक पॉइंट पाँच टन वजन लेकर यह अस्सी किलोमीटर तक चल सकता है। क्वेश्चन नंबर अस्सी है, हरियाणा के किस जिले के शिखा नरवाल और शिवा नरवाल ने I S S F junior विश्व चैंपियनशिप में पदक जीते हैं? तो दोनों सोनीपत से बिलोंग करते हैं दोस्तों। अब पढ़ लेते हैं। शिवा नरवाल ने दस मीटर एयर पिस्टल में स्वर्ण पदक और जबकि शिखा नरवाल ने पचास मीटर में स्वर्ण पदक, दस मीटर में भी स्वर्ण पदक और दस मीटर में मिक्स्ड में रजत पदक जीता है।
क्वेश्चन नंबर इक्यासी है, हरियाणा के किस जिले के देवदत्त ने उत्तराखंड की रुद्रखेड़ा चोटी पर फतेह की है? तो हिसार से बिलोंग करते हैं ये। क्वेश्चन नंबर बयासी है, हरियाणा के किस संस्थान ने दूध में मिलावट की जांच के लिए रैपिड टेस्ट स्ट्रिप बनाई है? तो एनडीआरआई करनाल के द्वारा बनाई गई है ताकि दूध में जो मिलावट है उसे चेक किया जा सके। क्वेश्चन नंबर तिरासी है, हरियाणा राज्य के मानेसर में स्थित एनएसजी ने कौन सा स्थापना दिवस मनाया है? तो सैंतीसवां स्थापना दिवस मनाया है दोस्तों, और उन्नीस सौ चौरासी में इसकी स्थापना हुई थी। और इस कार्यक्रम में केंद्रीय गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राव मुख्य अतिथि थे। क्वेश्चन नंबर चौरासी है, हरियाणा राज्य के फर्रुखनगर में हरित स्टोर का उद्घाटन किसने किया था? तो मनोहर लाल ने किया था। क्वेश्चन नंबर पिचासी है, हाल ही में यूनेस्को की रिपोर्ट के अनुसार किस राज्य ने स्कूलों की सेवा में टॉप स्थान प्राप्त किया? तो चंडीगढ़ ने दोस्तों। और एक ऐसी सेवा है यानी कि पीने का पानी कैसा है, वहाँ पर जाने का रास्ता क्या है, कैसा है, बैठने की सुविधा कैसी है, इसके तहत। क्वेश्चन नंबर छियासी है, हरियाणा के किस व्यक्ति को महात्मा गांधी दर्शन पुरस्कार 2021 मिला है? तो रामलाल सिंह को मिला दोस्तों, ये मुंबई में आयोजित हुई थी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर, और कहाँ से बिलोंग करते हैं? सिरसा जिले के गांव सतनगर से बिलोंग करते हैं। क्वेश्चन नंबर सतासी है, हरियाणा के खिलाड़ी काजल भारद्वाज ने नेपाल में हुई इंडो इंटरनेशनल गेम्स कुश्ती प्रतियोगिता में कौन सा पदक जीता है? तो स्वर्ण पदक जीता है और झज्जर के गांव असोदा टोडरान से रहने वाली है। क्वेश्चन नंबर अठासी है, हरियाणा सरकार ने drone imaging and information service of Haryana limited या फिर दर्शिया का चेयरमैन किसे नियुक्त किया है? तो मुख्यमंत्री मनोहर लाल को। और इसका गठन क्यों किया गया दोस्तों? ताकि प्रदेश या हरियाणा में विभिन्न प्रकार के सर्वे, गिरदावरी या इमेजिंग के कार्य को जल्दी से निपटाया जा सके। और इसका मुख्यालय कहाँ पर बनाया गया? तो करनाल में इसका मुख्यालय बनाया है। चेयरमैन बनाया गया है सीएम मुख्यमंत्री मनोहर लाल को, वाइस चेयरमैन बनाया गया मुख्य सचिव विजय वर्धन को, और टीएल सत्यप्रकाश को इस कंपनी या बोर्ड का मुख्य कार्यकारी अधिकारी नियुक्त किया गया है। क्वेश्चन नंबर नवासी है, हरियाणा राज्य की कितनी यूनिवर्सिटियों में इंजीनियर की पढ़ाई हिंदी में करवाई जाएगी? तो तीन यूनिवर्सिटियों में दोस्तों। कौन कौन सी है? सोनीपत में स्थित है Deen Bandhuram Chhoturam university of science and technology, YMC Faridabad की, और जेजी यूनिवर्सिटी हिसार में स्थापित है। क्वेश्चन नंबर नब्बे है, हरियाणा राज्य के किस जिले से भारतीय जीव जंतु कल्याण बोर्ड के पोर्टल का शुभारंभ किया गया था? तो गुरुग्राम से इसका शुभारंभ किया था। केंद्रीय पशुपालन डेयरी मंत्री पुरुषोत्तम रूपाला ने गुरुग्राम से भारतीय जीव जंतु कल्याण बोर्ड के पोर्टल का शुभारंभ किया था। क्वेश्चन नंबर इक्यानवे है, हरियाणा राज्य में किसने कोर टर्मिनेटर किट बनाई है? तो हार्दिक कुमार ने। क्वेश्चन नंबर बानवे है, हरियाणा राज्य से कितने थानों का देश में सर्वश्रेष्ठ थानों के लिए चयन हुआ है? तो दो थानों का चयन हुआ दोस्तों। अब पढ़ लेते हैं। भारत गृह मंत्रालय के दिशा निर्देशानुसार एक एग्रीको कंपनी ने पूरे देश में पचहत्तर सर्वश्रेष्ठ थानों का चयन किया गया है। इनमें से हरियाणा से दो थाने शामिल है, फतेहाबाद का भटकला पर बट्टूकला और झज्जर जिले का सौदा थाना भी शामिल है। और फिर इन पचहत्तर थानों में से दोस्तों टॉप दस थानों का चयन किया जाएगा।
क्वेश्चन नंबर तिरानवे है, हरियाणा सरकार ने मुख्यमंत्री का ओएसडी प्रचार किसे नियुक्त किया है? तो गजेंद्र फोगाट को, रोहतक से बिलोंग करता है। क्वेश्चन नंबर चौरानवे है, हरियाणा के किस जिले में स्थित गोल्डन एरो सत्रह स्क्वाड्रन ने थल सेना अध्यक्ष जनरल एम एम नरवणे के साथ समझौता किया है? तो गोल्डन एरो दोस्तों अम्बाला जिले में स्थित है। अब पढ़ लेते हैं। थल सेना अध्यक्ष जनरल एम एम नरवणे ने अम्बाला एयरबेस में एयर कमांडर तरुण चौधरी के साथ एविलेशन सेरेमनी में भाग लिया और इस दौरान थल सेना सिख लाइट इन्फेंट्री और राफेल विमान की गोल्डन एरो सत्रह स्क्वाड्रन ने भविष्य में मिलकर दोनों आपस में काम करेंगे, इसी के लिए दोनों ने समझौता किया है। और दोस्तों ये गोल्डन एरा की स्थापना अम्बाला में एक अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यावन को हुई थी। क्वेश्चन नंबर पिचानवे है, जर्नल ऑफ हरियाणा स्टडीज पत्रिका के नवीनतम अंक का विमोचन किसने किया है? तो प्रोफेसर सोमनाथ सचदेवा ने। ये के यूनिवर्सिटी द्वारा प्रकाशित की जाती है। क्वेश्चन नंबर छियानवे है, हरियाणा राज्य में वन्य जीवों के लिए कितने उपचार केंद्र बनाए जाएंगे? तो दो बनाए जाएंगे दोस्तों। कहाँ पर बनाए जाएंगे? सुल्तानपुर और सोहना में। क्वेश्चन नंबर सतानवे है, हरियाणा के किस जिले में राहुल गांधी ने पूर्व मुख्यमंत्री भजनलाल की प्रतिमा का अनावरण किया था? तो हिसार के आदमपुर में इसका अनावरण किया था। क्वेश्चन नंबर अठानवे है, हरियाणा के किस जिले में रीजनल यानी कि क्षेत्रीय घुड़सवारी चैंपियनशिप हॉर्स शो का आयोजन किया गया है? तो गुरुग्राम के बोनसी में स्थित पुलिस ट्रेनिंग सेंटर में पंद्रह से सत्रह अक्टूबर तक दोस्तों। और इसमें हरियाणा, पंजाब, जम्मू कश्मीर, चंडीगढ़ और दिल्ली से लगभग सौ घुड़सवार और सत्तर घोड़ों ने इसमें भाग लिया था। और ये एक्वेस्ट्रियन फेडरेशन ऑफ इंडिया फिर हरियाणा एक्वेस्ट्रियन स्पोर्ट्स एसोसिएशन द्वारा आयोजित करवाई गई थी। क्वेश्चन नंबर निन्यानवे है, हरियाणा केंद्रीय विश्वविद्यालय ने सर्वांगीण विकास व शोध हेतु किस राज्य के विश्वविद्यालय के साथ समझौता किया है? तो हिमाचल प्रदेश के केंद्रीय विश्वविद्यालय के साथ। क्वेश्चन नंबर सौ है, हरियाणा के खिलाड़ी नीरज चोपड़ा के भाले की ई नीलामी में कितनी कीमत लगी है? तो डेढ़ करोड़ रुपए लगी दोस्तों। प्रधान नरेंद्र मोदी को उपहार में दिया गया था यह भाला और इसी भाले की कीमत लगी डेढ़ करोड़ रुपए, जबकि सुमित अंतिल के भाले की कीमत लगी है एक पॉइंट जीरो जीरो दो करोड़ रुपए। क्वेश्चन नंबर एक सौ एक है, हरियाणा सरकार ने हरियाणा जलवायु व परिवर्तन विभाग का महानिदेशक किसे नियुक्त किया है? तो एस नारायण को। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एक सौ दो है, हरियाणा की किस यूनिवर्सिटी में हेरिटेज विलेज की स्थापना की जाएगी? तो एमडी यूनिवर्सिटी में स्थापना की जाएगी ताकि ग्रामीण आंचल के दर्शन हो सके। क्वेश्चन नंबर एक सौ तीन है, फोर्ब्स इंडिया मैगजीन 2021 की भारत के सौ श्रेष्ठ अमीरों की जारी सूची में हरियाणा राज्य से किसे स्थान मिला है? तो हरियाणा राज्य से दोस्तों सावित्री जिंदल इस सूची में शामिल है। और इसमें लगातार चौदह साल से मुकेश अंबानी पहले स्थान पर है, दूसरे पर है गौतम अडानी। और इस लिस्ट में दोस्तों छह महिलाओं का नाम शामिल है और इन छह महिलाओं में सबसे पहले स्थान पर है सावित्री जिंदल। लेकिन ओवरऑल इस सौ में से सौ में से सातवें स्थान पर है दोस्तों सावित्री जिंदल, ये आपको याद रखना है, इस सौ में सातवें स्थान पर है, जबकि इन छह महिलाओं में पहले स्थान पर है। और सावित्री जिंदल की कुल संपत्ति एक पॉइंट तीन पाँच लाख रुपए है।
क्वेश्चन नंबर 104 है, हरियाणा सरकार ने किस गांव को नए ब्लॉक का दर्जा दिया है? तो निगदू गांव पड़ता दोस्तों करनाल में। क्वेश्चन नंबर 105 है, हरियाणा के किस जिले में राज्य स्तरीय हरियाणा सांझी उत्सव का आयोजन किया गया था? तो कुरुक्षेत्र में 7 से लेकर 15 अक्टूबर तक। क्वेश्चन नंबर 106 है, हरियाणा के किस जिले में राज्य का दूसरा राजकीय पशु चिकित्सा कॉलेज खोला जाएगा? दोस्तों दूसरा खोला जाएगा कुरुक्षेत्र के थानेसर हलके के गांव भिवानी खेड़ा में, और पहला खोला जा चुका दोस्तों कहाँ पर था? तो हिसार में बनाया गया था पहला। क्वेश्चन नंबर 107 है, हरियाणा के कौन सी खिलाड़ी विश्व कुश्ती चैंपियनशिप के फाइनल में पहुंचने वाली भारत की पहली महिला खिलाड़ी बनी है दोस्तों? तो अंशु मलिक है, और ऐसे क्वेश्चन आते हैं 100% है। क्वेश्चन नंबर 108 है, हरियाणा के किस जिले में डेनमार्क देश की तर्ज पर पराली से बिजली बनाने वाला प्लांट स्थापित किया गया है? तो कैथल में स्थापित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 109 है, हरियाणा के किस महिला हॉकी खिलाड़ी को सर्वश्रेष्ठ राइजिंग स्टार अवार्ड मिला? दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो ये अवार्ड मिला है शर्मिला देवी को। अब पढ़ लेते हैं इसके बारे में दोस्तों। हरियाणा की महिला हॉकी खिलाड़ी श्वेता पुनिया को सर्वश्रेष्ठ गोलकीपर का अवार्ड मिला हाल ही में अक्टूबर में, और शर्मिला देवी को सर्वश्रेष्ठ उदीयमान स्टार या फिर राइजिंग स्टार का अवार्ड मिला है। क्वेश्चन नंबर 110 है, हरियाणा राज्य समेत देश के कितने राज्यों में भूजल स्तर को सुधारने के लिए हेलीकॉप्टर सर्वे किया गया था? तो हरियाणा समेत 4 राज्यों में, हरियाणा, पंजाब, राजस्थान और कुरुक्षेत्र में दोस्तों। और इस सर्वे की शुरुआत किसने की थी दोस्तों? तो जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत और केंद्रीय मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने। कहाँ से शुरुआत की थी? तो पंजाब के चोखा में स्थित पड़ता है भारतीय हथकरघा प्रौद्योगिकी संस्थान के ग्राउंड से। क्वेश्चन नंबर 111 है, हरियाणा के किस जिले में 100 करोड़ रुपए की लागत से mother and child care hospital या अस्पताल बनाया जाएगा? तो पंचकुला में। क्वेश्चन नंबर 112 है, हरियाणा के किस जिले में राज्य का पहला ईवी फुलफिलमेंट सेंटर स्थापित किया गया? तो फरीदाबाद में दोस्तों। पढ़ लेते हैं, प्रदेश में विद्युत चालित वाहनों को बढ़ावा देने के लिए हैदराबाद के एक प्रसिद्ध विद्युत वाहन मार्केट प्लेस ई व्हीलर्स मोबिलिटी द्वारा फरीदाबाद के बल्लभगढ़ में राज्य का पहला इलेक्ट्रिक व्हीकल फुलफिलमेंट सेंटर का उद्घाटन किया गया है। क्वेश्चन नंबर 113 है, हरियाणा निर्वाचन आयोग ने ऐलनाबाद विधानसभा के उपचुनाव के लिए खर्च सीमा कितनी निर्धारित की है? तो 30.8 लाख। और दोस्तों जो विधानसभा का चुनाव हो रहा है ये 36वां उपचुनाव दोस्तों हरियाणा के, आपको नोट कर लेना, 30 अक्टूबर को होगा, 2 नवंबर को नतीजे जारी होंगे। और यहाँ से अभय सिंह चौटाला ने किसान आंदोलन के कारण 27 जनवरी 2021 को इस्तीफा दिया था।
क्वेश्चन नंबर 114 है, हरियाणा के राजेश बिंदल को किस कोर्ट का मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया गया है? तो इलाहाबाद हाई कोर्ट का, और ये राजेश बिंदल अम्बाला से बिलोंग करते हैं। क्वेश्चन नंबर 115 है और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, हरियाणा की खिलाड़ी सरिता मोर विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में पदक जीतने वाली कौन सी भारतीय महिला खिलाड़ी बनी है? तो छठी भारतीय महिला खिलाड़ी बनी दोस्तों। और ये प्रतियोगिता ओस्लो में आयोजित हुई थी और इस प्रतियोगिता में सरिता मोर ने कांस्य पदक जीता दोस्तों उनसठ किलोग्राम भार वर्ग में। और सरिता मोर विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में पदक जीतने वाली छठी महिला भारतीय खिलाड़ी बनी है। क्वेश्चन नंबर 116 है, हरियाणा सरकार ने श्री माता मनसा देवी पूजा स्थल बोर्ड के वित्तीय वर्ष 2021-22 के लिए कितने करोड़ रुपए का बजट मंजूर किया है? तो अठहत्तर पॉइंट छत्तीस करोड़ का। क्वेश्चन नंबर 117 है, हरियाणा के किस जिले के नागरिक अस्पताल को कायाकल्प अवार्ड 2021 मिला था? तो करनाल के जिला नागरिक अस्पताल को, और इसी के तहत इसे 50 लाख रुपए भी मिले हैं। क्वेश्चन नंबर 118 है और नोट कर लो, नेक्स्ट एग्जाम में 100% आएगा। हरियाणा की खिलाड़ी अंशु मलिक ने यहाँ पर ओस्लो आएगा, ओस्लो में विश्व कुश्ती चैंपियनशिप आयोजित हुई थी, इसमें रजत पदक जीता दोस्तों, ये नोट कर लेना, सत्तावन किलोग्राम भार वर्ग में। अब पढ़ लेते हैं, सारी इंपॉर्टेंट बातें हैं। हरियाणा के पहलवान अंशु मलिक ने ओस्लो में विश्व कुश्ती चैंपियनशिप के सत्तावन किलोग्राम भार वर्ग में रजत पदक जीता है दोस्तों, और ये अमेरिका की हेलन मार्टलोस से हार गई थी। और अंशु मलिक ने रजत पदक जीतकर पोडियम में तीसरा स्थान प्राप्त किया है और इस चैंपियनशिप में रजत पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला खिलाड़ी बनी है। पहली भारतीय महिला खिलाड़ी बनी अंशु मलिक ओस्लो में पदक जीतने वाली रजत पदक। क्वेश्चन नंबर 119 है, हरियाणा के किस रेलवे लाइन पर पहली बार टीसीएस प्रणाली स्थापित की जाएगी? तो दोस्तों ये रेलवे लाइन होगी रेवाड़ी से लेकर जयपुर के बीच में। भारत में रेलों के आपस के टकराने की घटना को रोकने के लिए रेलवे लाइन बिछाई गई है और उसका नाम रखा गया कवच। क्वेश्चन नंबर 120 है, हरियाणा राज्य के हड़प्पाकालीन तिगड़ाना गांव के पशुधन पर कौन सा कॉलेज अनुसंधान करेगा या रिसर्च करेगा? तो पूना कॉलेज है। क्वेश्चन नंबर 121 है, हरियाणा की किस बेटी को जर्मनी देश से young global change maker award मिला है? तो संजोली बनर्जी को मिला दोस्तों, करनाल से बिलोंग करती है और इन्हें पहले कुछ टाइम पहले भी द अंतर्राष्ट्रीय डायना अवार्ड भी मिल चुका है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 122 है दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, और जो भी करंट अफेयर पढ़ी दोस्तों 2021 में इससे बाहर कुछ नहीं आएगा। हरियाणा साहित्य अकादमी ने किस जिले की शर्मिला देवी को हिंदी वर्ग कविता तीन टुकड़ा सूरज के लिए पहला पुरस्कार दिया है? तो जान लेते हैं, ये शर्मिला देवी हिसार से बिलोंग करती है। सर्वश्रेष्ठ कीर्ति पुरस्कारों के हिंदी कविता वर्ग में हिसार की डॉक्टर शर्मिला की कृति तीन टुकड़ा को पहला पुरस्कार, जबकि कहानी वर्ग में रोहतक के विजय विभोर के कथा संग्रह फिर वही पहली रात तथा उपन्यास वर्ग में पंचकुला के लाजपत राय के पल जो यूं गुजरे को पुरस्कृत किया गया है। अब दोस्तों अक्टूबर की करंट अफेयर समाप्त हो चुकी है, इससे बाहर कुछ नहीं आएगा। अगर आपको पीडीएफ लेनी है तो नीचे लिंक से डाउनलोड कर सकते हैं, फिर व्हाट्सएप पर मैसेज कर सकते हैं। और थैंक यू सो मच आपका वीडियो देखने के लिए।